वैसे guys I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। बड़ी ही प्यारी और बहुत शानदार बात यार बोली गई यहाँ पर। देखिए जिंदगी में ना अगर आप लोग कुछ अचीव करना है तो आप लोग को अपने आप को पुश करना पड़ेगा। अगर आप लोग सोच रहे हैं कि कोई और आप लोग को आप लोग ही जाकर जगह पुश कर देगा तो बिल्कुल ऐसे ही हो गया। आप लोग किसी को बोलो यार मेरी जगह जाकर पढ़ाई कर लो, तो ये चीज़ें पॉसिबल नहीं हो पाती हैं। तो अगर आप लोग कुछ अचीव करना है तो आप लोगों को ही अपने लिए काम करना ही करना पड़ेगा। आप लोगों ने नॉर्मली सुना भी होगा, अगर कोई इंसान आप लोगों के लिए खाने के लिए खाना भी दे देगा ना, तो जब तक आप लोग अपने हाथों का इस्तेमाल कर कर उस टुकड़े को तोड़कर अपने मुंह में नहीं डालोगे तब तक वो जो है आप लोग को बेसिकली बॉडी के अंदर खाना नहीं जाने वाला है। आप लोग बोलोगे कोई मुंह में खिला देगा, पर लेकिन चबाना आप लोगों को ही पड़ेगा, <laughs> ठीक है। अब ये मत बोलना कि बिना चबाए हुए निकल जाएंगे, तो फिर तो यार देखो हो गया जो करना है, ठीक है। तो इसलिए बोला कि push yourself because no one else is going to do it for you. आप लोगों को ही अपने लिए काम करना पड़ेगा। ये तो वही बात है, किसी इंसान की बॉडी पर फैट हो गया और वो बोले किसी और को जगह कि यार मेरी जगह तू ना एक्सरसाइज कर ले यार, मेरा फैट कम हो जाएगा, <laughs> ठीक है। तो ऐसे थोड़ी ना होने वाला है, उसी इंसान को काम करना पड़ेगा। और यही खूबसूरती है, जो भी इंसान काम करता है उसका रिजल्ट भी उसी को मिलता है, वरना काम कोई और करे और रिजल्ट किसी और को मिले, अगर ऐसे होने लगा तो भाई साहब दुनिया बर्बाद हो जाएगी। हर एक इंसान सोचेगा यार इसको पकड़ लो, ये काम करता रहेगा और अपनी जिंदगी चलती रहेगी। तो वो वाली चीजें ना तो आज तक हुई है और ना ही आगे होने वाली है। तो इसलिए आप लोग क्या करना है, हमेशा अपने काम को उस तरीके से लेकर चलना है ताकि आप लोग जो अचीव करना चाहते हैं उसको अचीव कर सको। और आप लोग हमेशा अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। जैसे कि आज की डेट में सर्दी चल रही है बहुत ज़्यादा, अगर आप लोगों को लगता है यार नहीं बस यही जिंदगी है रजाई में मजे करने, तो फिर यार देखो कुछ रिजल्ट आप लोगों को नहीं मिलेगा। तो उस जो रजाई के मजे को थोड़ी देर के लिए साइड में रखना पड़ेगा और फोकस देना पड़ेगा जो काम है उसके ऊपर, और उन्हीं का फिर रिजल्ट आता है। फिर आप लोग देखते हो ना जो सिलेक्शन होता है तो उन्हीं का होता है जो अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलते हैं। काफी शानदार आज के डिस्कशन रहेगा। संडे को फंडे बनाते हुए थोड़ा सा स्टडी डे बनाएंगे, यानी कि ये जो डिस्कशन होगा इसके अंदर कई सारी इंटरेस्टिंग चीजें आप लोगों को जानने को मिलेगी। कई सारे ऐसे फैक्ट्स और फिगर होंगे जो कि आप लोगों को प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू हर जगह फायदा पहुंचाने वाले हैं। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी या फिर State PCS, ईएस के अलावा किसी और की भी तैयारी कर रहे हैं जहां पर आप लोगों को स्टैटिक प्लस करंट अफेयर पूछा जाता है, तो ये आप लोगों को बहुत ज्यादा फायदा वहां पर पहुंचाने वाली है। तो वीडियो को एंड तक सुनिएगा। इसी के साथ में आज के जो भी क्वेश्चन होंगे वीडियो के बीच में क्वेश्चन पूछता हुआ चलूंगा मैं आप लोगों से, उनका आंसर देना है। ये वीडियो संडे की होती है तो इसलिए इसके अंदर क्विज में नॉर्मली नहीं डालता हूँ। क्यों? क्योंकि कई सारे लोग जो है संडे में उसको नहीं देख पाते हैं, किसी और दिन देख लेते हैं, तो क्विज की वजह से यहाँ पर कई बार उनको दिक्कतें देखने को मिलती हैं। तो जब भी आप लोगों को टाइम लगे पर छोड़ना नहीं है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि आप लोग वो देखकर वीडियो को सुनकर आप लोग समझ जाओगे। टोटल इस साल के 22 दिन आप लोग के जा चुके हैं, तो कैसे रहे ये 22 दिन, आज का दिन कैसा रहा बेसिकली आप लोगों को ये बताना है, और कल का दिन कैसे प्लान करने वाले हैं उसको प्लान करके रख लेना। मॉर्निंग से ही अपने दिन को प्रॉपर वे में आप लोगों को स्टार्ट करना है, ठीक है। तो आइए आर्टिकल जो है वो काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एक एक आर्टिकल को अगर ध्यान से सुनोगे तो बहुत कुछ आप लोगों को जानने को मिलेगा। उसके बाद में कई सारी ऐसी चीजें होंगी जो कि आप लोग अंडरस्टैंड कर पाओगे।
स्टार्ट करेंगे यहाँ पर ह्यूमन रिसोर्स एंड डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ से। अभी रिसेंटली एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा यहाँ पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है और आप लोगों ने देखा होगा एग्जाम में बड़ी ही जल्दी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई रिपोर्ट होता है या फिर कोई इंडेक्स होता है उससे, तो इसलिए यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, world employment and social outlook के बारे में। अगर मैं आप लोगों से पूछ लूं यहाँ पर कि world employment and social outlook जो ट्रेंड है 2022 वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्रस्तुत किया गया है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन गया आप लोगों के लिए एग्जाम में। ऐसे क्वेश्चन फ्रीक्वेंटली पूछे गए हैं, पास्ट में भी आप लोगों ने पेपर उठाकर देखा होगा। तो सीधा सीधा याद रखिएगा, जब भी कहीं पर इंप्लॉयमेंट के बारे में बात कर रहे हैं या फिर लेबर के बारे में बात कर रहे हैं तो नॉर्मली एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बोलते हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो ऐसे आप लोग इसको बेसिकली समझ सकते हैं। कॉमन सेंस एक है कि हाँ यार यही होगी कम से कम, तो कुछ ऐसी चीजें कि कॉमन सेंस आप लोग यूज कर कर भी यहाँ पर इसको यूज कर सकते हैं। तो उसी के चलते यहाँ पर ये ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसके द्वारा यहाँ पर ये रिपोर्ट प्रस्तुत की गई और इस रिपोर्ट में इसके द्वारा कई सारी बातें बताई गई। अब वो बातें कौन कौन सी हैं, कुछ तो हमारे देश के बारे में बताई गई और कुछ दुनिया के बारे में बताई गई है। तो सारी बातें एक एक जन एक एक कर कर समझेंगे। पर लेकिन एक बात तो आप लोगों को माननी पड़ेगी यार, आज की डेट में चाहे अपने देश के बारे में बात करो चाहे आप लोग वर्ल्ड के बारे में बात करो, हर जगह यहाँ पर कोरोना ने सबको रुला रखा है। कोरोना ने रोने के लिए मजबूर कर दिया लोगों को, इतनी बुरी कंडीशन देखने को मिली। तो यहाँ पर एक वोकेबलरी है, इसको फर्जाइल। फर्जाइल का मतलब क्या होता है, नाजुक। जैसे आप लोग अगर एपीएफसी की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप लोग NDA CDS की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को वोकेबलरी आप लोगों ने देखा होगा नॉर्मली एंटोनिम सिनोनिम्स वगैरह आप लोगों से पूछे जाते हैं। तो ये ऐसे ऐसे वर्ड्स जो है ना, ये आप लोग याद करके रखा करो इनको। बेसिकली बहुत सारे शब्द तो मैं आप लोगों को बताता चलता हूँ, तो इससे क्या होगा आप लोग एग्जाम को एक सही लेवल पर टैकल कर पाओगे। तो इसको आप लोग जरूर काउंट कर कर चलिए। लेबर मार्केट जो प्रोजेक्शन है अगर उसके बारे में बात करते हैं तो अभी बोला जा रहा है कि आने वाले टाइम में अभी यहाँ पर 2022 या 2023 में भी कई सारी और चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये ट्रेंड ऐसा ही रहने वाला है। रीजन क्या है, 2020 में जो बेसिकली आप लोग कोरोना देखने को मिला, 21 में वो चलता रहा और अभी 22 में एंट्री कर गए और थर्ड वेव अभी आप लोगों को देखने को मिल रही है। कल जो है 3 से 4 लाख के करीब केस अभी हमारे देश में देखने को मिल रहे हैं। तो इससे एक अंदाजा आप लोग लगा सकते हैं कि केसेस की संख्या जो है वो बढ़ती हुई जा रही है। तो इसलिए यहाँ पर आगे आने वाले टाइम में इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। ये ऐसा इंसान नहीं है जो आसानी से छोड़कर जाएगा, ये है बिल्कुल चिपकू इंसान। नहीं देखा आप लोगों ने, चिपक गया है जिंदगी में। तो इसलिए यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप बोलोगे कि यार ये तो बता दो कि कहाँ से कवर कर रहे हो ये न्यूज़। ये न्यूज़ कवर कर रहा हूँ down to earth. Down to earth काफी इंपॉर्टेंट मैगजीन है यहाँ पर, उसका ये पूरा एक आर्टिकल है जो मैं आप लोगों को यहाँ पर कवर कराने जा रहा हूँ और ये डायरेक्ट आप लोगों से फायदा पहुंचाएगा। आंसर राइटिंग में, एसे राइटिंग में भी अच्छे से इसको समझिएगा, बहुत सारी बातें आप लोगों को बताने वाला हूँ। एक तो यहाँ पर एक असेसमेंट यानी कि इसके द्वारा जो चीजें चेक की गई हैं उसमें सबसे पहला तो यही बोला है कि लेबर मार्केट जो है वो यहाँ पर वर्ल्ड वाइड वो कभी रिकवर कर रही है, पर लेकिन जिस लेवल पर रिकवर करनी चाहिए उस लेवल पर रिकवरी नहीं हो रही है, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। पेंडेमिक जो है वो रिफ्लेक्ट कर रहा है डिफरेंट नेशनल अप्रोच, यानी कि हमारी कंट्री में अलग अप्रोच है उसको टैकल करने की, अमेरिका में अलग है, जापान में अलग है, तो इसराइल में अलग है।
हर एक कंट्री उसको अलग अलग तरीके से लेकर चल रहा है और अलग अलग ही रिकवरी लेकर आ रही है। और ये तो मैंने विदेशों की बात बता दी, अपने देश के अंदर ही देखोगे केरला की अलग है, उत्तर प्रदेश की अलग है, गुजरात की अलग है, आप लोगों को तमिलनाडु की अलग मिलेगी। तो इस तरीके से अलग अलग राज्य में आप लोगों को अलग अलग यहाँ पर अप्रोच नजर आएगी। इसी के साथ में डिफरेंट जो ग्रुप है, जैसे वर्किंग ग्रुप है या फिर कोई इकोनॉमिक सेक्टर है, उनकी भी अलग है। अगर बात करें जैसे कि अगर बात करें यहाँ पर एग्रीकल्चर की अलग रिकवरी निकल कर आ रही है, अगर बात करें यहाँ पर कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की अलग रिकवरी है, IT sector की अलग रिकवरी है, ठीक है। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं कि हर एक एरिया को अगर आप लोग काउंट करने बैठोगे तो कहीं पर भी आप लोग ऐसे नहीं देखने को मिलेगा कि यूनिफॉर्मिटी है कि अच्छा एग्रीकल्चर भी शानदार परफॉर्म कर रही है भाई साहब, हमारी कंट्री में तो मैन्युफैक्चरिंग भी मस्त काम कर रहे हैं, ऐसे हो ही नहीं सकता है। अलग अलग एरिया में अलग अलग इनपुट दिए जाएंगे, उस इनपुट के हिसाब से आउटपुट आएगा निकल कर, तो ऐसे आप लोगों को यहाँ पर काम होता हुआ नजर आएगा। और वही पैटर्न आप लोग यहाँ पर भी देख पा रहे होंगे। अभी यहाँ पर हर एक इंसान जो है वो यहाँ पर जूझ रहा है किसकी वजह से, अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि बेरोजगारी। बेरोजगारी इतना बड़ा मुद्दा हो चुका है। कई सारे तो आप लोगों ने गवर्नमेंट एग्जाम के बारे में देखा होगा, अभी कितने सारे ट्विटर पर लोगों के द्वारा ट्रेंड चलाए गए, यूपीएससी वाले इतने समय से प्रोटेस्ट कर ही रहे हैं, और जो बच्चे ऑलरेडी तीन तीन चार चार साल के, उनके अब तक रेलवे की बातें आप लोग कर लो या फिर दूसरे की, उनके प्रॉपर वे में एग्जाम ही कंडक्ट नहीं कराए जा रहे हैं, जिसका रिजल्ट आ जा रहा है उसमें उल्टी सीधी हरकतें देखने को मिल रही हैं। तो ये इस तरीके से यहाँ पर गवर्नमेंट के साथ साथ में प्राइवेट दोनों ही जगह आप लोगों को ये इशू देखने को मिलेंगे। तो ऐसा नहीं कि अभी देखने को मिल रहा है, कोविड नाइन्टीन से पहले भी आप लोगों ने देखा हो, कोविड नाइन्टीन तो एक बहाना बन गया कि हाँ जॉब नहीं मिल रही है लोगों को। कोविड नाइन्टीन से पहले भी हमारी कंट्री में चालीस प्रतिशत के करीब आप लोगों को, चालीस के साथ फोर्टी सिक्स के करीब था आई थिंक, तो आप लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट देखने को मिल रहा था। तो ये काफी बड़ी प्रॉब्लम है, ये पहले भी थी, तो बोला यही गया कि अभी अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो ऐसे ही रहने वाली है अबोव प्री कोविड नाइनटीन लेवल, यानी कि जो कोविड नाइनटीन था उससे पहले जो थी उसके भी अबोव रहने वाली है, क्योंकि 2019 में 186 मिलियन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रही थी, अभी 207 हो गई, यानी कि और ज्यादा इंक्रीज हो गई है 2022 में, यानी कि जॉब जो है अभी और कम यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। क्योंकि जॉब कब मिलती है यार, जब कोई सेक्टर ढंग से परफॉर्म करता है। अब सेक्टर अगर परफॉर्म ढंग से नहीं कर रहे हैं तो जॉब भी नहीं मिलेगी। अगर मान लीजिए आज के डेट में कार कंपनी है, कार बनाने वाली कंपनी है, अब वो कार नहीं बनाएगी तो फिर यहाँ पर जॉब कैसे मिलेगी। अब कार बनाएगी क्यों, क्योंकि लोग खरीदेंगे। अब लोगों के पास में पैसा ही नहीं है, तो लोगों के पास में पैसा नहीं है तो वो कार क्यों खरीदेंगे, फिर कंपनी कार क्यों बनाएगी। तो पूरी मार्केट का एक बेसिक फंडा होता है, उसको बोलते हैं डिमांड एंड सप्लाई। तो डिमांड और सप्लाई, यानी कि जहां डिमांड होगी वहीं सप्लाई करेंगे तो ही यहां पर मार्केट आगे बढ़ेगी। ये थोड़ी ना यार आप लोग आदिवासियों को जाकर कार बेच दो, उनको बेचारों को अपना रहने सहने की उनकी बेसिकली सुध नहीं है, वहां पर उनको बेचारे रहने सहने के खाने पीने के लाले उनके पड़े हुए हैं। आप लोग बोलो कि उनको कार खरीद लो, क्या वो खरीदेंगे? नहीं। एक कोई ऐसा पर्सन जो कि ठीक ठाक सैलरी कमा रहा है वही जाकर सोचेगा। मिडिल क्लास फैमिली जिंदगी भर में सोचती है कोई एक कार ले लो अच्छे से, तो अपनी जिंदगी भर उनकी वो चीजें चलती रहती हैं। कार एक तरीके से रॉयल्टी की निशानी मानी जाती है कई सारी मिडिल क्लास फैमिली में कि यार एक बार कार ले ली जिंदगी में तो बस हो गया काम। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो ये वहीं पर होगा जहां पर पैसे होगा, तो इसलिए ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो पहला है अनएम्प्लॉयमेंट, खतरनाक चीज है। दूसरा है यहाँ पर ग्लोबल वर्किंग आवर अभी रिसेंटली आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ऑलमोस्ट टू परसेंट जो प्री पेंडेमिक लेवल के कंपेयर में अभी आप लोग यहाँ पर चीजें जो हैं वो इस तरीके से होगी कि लॉस हो गए हैं लोगों को, यानी कि फुल टाइम लोगों को जॉब नहीं मिल पा रही है, कोई पार्ट टाइम कर रहा है, कोई कुछ चल रहा है, इसी तरीके से तो डेफिसिट देखने को मिल रहा है। तो ये इसके द्वारा फोरकास्ट भी किया गया था इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा भी ऐसा कुछ दो हज़ार इक्कीस में। इसी के साथ में ग्लोबल जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन है ये भी काफी अभी यहाँ पर घटता हुआ आप लोगों को नजर आया। पहले भी यहाँ पर जो हमारी कंट्री में या फिर ऑल ओवर वर्ल्ड में, अभी फिलहाल ग्लोबल के बारे में बात कर रहा हूँ, फिर वीडियो के एंड तक जाते जाते आप लोग अपने देश की भी कहानी जानते हुए नजर आओगे। तो बात क्या की जा रही है, दो हज़ार बाईस तक अगर आप लोग बात करते हैं कि अराउंड चालीस मिलियन जो लोग हैं उनके पास में नो लॉन्गर टू पार्टिसिपेट, यानी कि उनके पास में काम ही नहीं है काम करने के लिए। आप लोगों को पता है कि अनएम्प्लॉयमेंट का बेसिक पर्पज क्या होता है। अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि बेरोजगारी का बेसिक मतलब ये होता है कि जो इंसान जॉब करना चाहता है उसको जॉब नहीं मिल रही है। ऐसा नहीं कि जो जॉब करना नहीं चाह रहा है उसको जॉब नहीं मिल रही है उसको भी बेरोजगारी में काउंट करेंगे, नहीं। कोई ए पर्सन है, वो ए पर्सन जो है वो अच्छा खासा पढ़ा लिखा है, ठीक है, खूब पढ़ा लिखा, पर लेकिन एक ऐसे परिवार का लड़का है उसको जॉब की जरूरत ही नहीं है, घर में बिजनेस वगैरह चल रहे हैं, फिर और घर की कंडीशन है, वो उसको ले उसको आप लोग अनएम्प्लॉयमेंट में काउंट ही नहीं करोगे, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट पर्सन वो है जो वो हो गया बेरोजगार पर्सन जिसको जॉब चाहता है पर उसको जॉब मिल नहीं रही है, ठीक है, उसकी क्वालिफिकेशन है उस जॉब को लेने के लिए, पर लेकिन वहां पर वैकेंसी ही नहीं है, तो वो वाला अनएम्प्लॉयमेंट होगा। तो ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि हाँ आप लोग काउंट कर लो उन लोगों को भी जिसको जरूरत नहीं है कि यार ये भी अनएम्प्लॉयमेंट की कैटेगरी में आ गया, नहीं, ऐसा नहीं होता है। अभी बात करें तो रीजनल आप लोगों को डिफरेंसेस यहां पर नजर आएंगे। जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया थोड़ी देर पहले, कुछ ऐसे सेक्शन है यहाँ पर सोसाइटी में जो अच्छे खासे अपनी जिंदगी अच्छे से इंप्रूव कर रहे हैं, तो उनकी अलग कंडीशन देखने को मिलेगी। अभी कुछ ऐसे हैं जिनकी कंडीशन बड़ी खराब है तो उनकी अलग सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो वीकर सेक्शन में ज्यादा दिक्कत निकल कर आती है एज कंपेयर टू जो ऐसा जो वेल टू डू फैमिली है, यानी कि एक ऐसा परिवार जो ऑलरेडी यहाँ पर जिसकी कंडीशन अच्छी है तो वहां पर दिक्कतें आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगी। अगर बात करें बहुत सारी जो लो और मिडिल इनकम कंट्रीज हैं, यानी एक तरीके से आज के डेट में सबसे ज्यादा वो प्रॉब्लम है जो कि वैक्सीन तक अपनी नहीं खरीद पाई है। ऐसे भी देश हैं कई सारे जिनको दवाइयां तक नहीं मिल पाई है। अब सोचो उनके बारे में जो दवाइयां तक नहीं ले पा रहे हैं, कैसे वहां पर अपनी इकोनॉमी को वो रिकवरी में लेकर आएंगे, वहां पर लोग जो है कैसे अपनी जान जो है वो बचाते हुए नजर आएंगे। तो आने वाले टाइम में अगर जान जाने लगी और कोरोना का कोई ऐसा भयानक रूप आ गया तो सब घुटनों पर नजर आएंगे वहां पर। तो ये सोचने वाला मुद्दा है थोड़ा सा, तो इसको थोड़ा अंडरस्टैंड करना पड़ेगा जब जाकर आप लोग पैटर्न को अंडरस्टैंड कर पाओगे। अभी यहां पर जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया डिफरेंट तरीके से चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी, अलग अलग कंट्री में अलग अलग तरीके की रिकवरी है और अलग अलग जो सेक्टर है उसमें अलग अलग तरीके की रिकवरी आप लोगों को देखने को मिलेगी। जैसे लेबर फोर्स अलग हो गया, हाउस होल्ड अलग हो गया, सोशल प्रोडक्शन में अलग आप लोगों को चीजें देखने को मिलेगी। तो इन सबको रिपेयर करने की जरूरत है अगर आप लोग चाहते हो ढंग से चीजें सुधारना। जैसे कि इकोनॉमी हो रही है, फाइनेंशियल सेक्टर हो रहा है, इसी के साथ में सोसाइटी में दिक्कतें देखने को मिल रही है, तो हर जगह दिक्कतें हैं, तो सारी चीजें जो है वो जमीन में धंसती हुई जा रही है। अगर निकालना है सबको तो सबको साथ में लेकर चलना पड़ेगा। तो मोदी जी का नारा काम आएगा यहाँ पर, सबका साथ सबका विकास। तो अगर सबका साथ सबका विकास नहीं चलेगा तो आप लोगों को यहाँ पर सॉल्यूशन ही नजर नहीं आएगा। तो इसलिए यहाँ पर अगर इकोनॉमी का बढ़ने का मतलब ये होता है कि सबका विकास हो, ऐसा नहीं कि दो पर्सन का विकास हो गया, ठीक है, अदानी और अंबानी जो है पैसा लेके बैठ गए सारा और भाई साहब पूरा देश सुधर गया, ऐसे नहीं होने वाला है। ये पुराने पुराने टाइम की कथाएं नहीं है, आप लोगों को याद आ रहा होगा एक पर्टिकुलर, मुझे पता नहीं रामायण का सर किसका सीन है, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है, नहीं रामायण का नहीं, महाभारत का, सॉरी महाभारत का सीन था सर, महाभारत का ही था जन, मतलब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है कि वो राम जी और सीता जी के साथ में था, किसी के साथ में था, पांडव के साथ में था आई थिंक, वो नहीं एग्जैक्टली आ गया यार, एक मिनट, पांडव के साथ में था वो। पांडव जो थे वो वनवास में गए हुए थे, ठीक है, जब उनको बेसिकली जो दुर्योधन ने उनका जो साम्राज्य एक तरीके से हथिया लिया था वो हराकर उनको, तो उस टाइम पर वहां पर उनके घर में खाने के लिए कुछ था नहीं, कुछ ऋषि वगैरह आ जाते हैं, ठीक है, तो वहां पर एक दाना रहता है घर में चावल का या फिर अनाज का जो भी, उसको कृष्ण जी खा लेते हैं और बोलते हैं कि चलो अब कोई नहीं आएगा, सबका पेट भरा भरा लगेगा, ठीक है। तो वो वाली बातें देखने को मिलती है, नहीं कोई और खा ले और किसी का पेट भर जाए, ये बिल्कुल वैसे ही हो गया। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला था कि आप लोग बोलो कि सर पढ़ के हमारा एग्जाम दे आओ, ठीक है, तो ऐसे पॉसिबल नहीं होने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग समझ सकते हैं। तो पूरे सेक्टर को सबको लेकर चलना पड़ेगा, यानी कि एग्रीकल्चर अलग से बढ़ेगा, मैन्युफैक्चरिंग अलग से बढ़ेगा, आईटी सेक्टर अलग से बढ़ेगा, सर्विस सेक्टर अलग से बढ़ेगा, तब सारी चीजें जो हैं वो देश में बढ़ती हुई आप लोगों को नजर आएंगी। अब कौन सा सेक्टर सबसे ज्यादा बर्बाद हुआ कोविड नाइन्टीन ने? चलो एक बार को वीडियो को पॉज करके आप लोग खुद से एक बार बोलो कौन सा सेक्टर सबसे ज्यादा बर्बाद हुआ। कोविड नाइन्टीन ने क्या किया, सबको घर में बंद कर दिया और जानवर जो थे बाहर घूम रहे थे मजे में। तो सबसे ज्यादा कौन सा हुआ? ट्रेवल हुआ और टूरिज्म हुआ, इसने सबसे ज्यादा बिल्कुल इंपैक्ट हुआ यहाँ पर। तो जो देश श्रीलंका जैसे जहां पर टूरिज्म बहुत बड़ा रोल प्ले करता था, भाई साहब घुटनों पर आ गए वो देश, समझ रहे हैं ना आप लोग। और बाकी कौन सा सेक्टर बढ़ा? तो आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाला सेक्टर, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर जो खासकर बात करें सेक्टर इतना बड़ा जिसकी कुछ हद नहीं है। लोगों ने ऑनलाइन सामान खरीदने और बेचने स्टार्ट कर दिए। ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम, जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन थे ना, जो बेसिकली जाने जाते थे कि एक तरीके से दुनिया भर का पैसा लेने कोचिंग सेंटर वाले, वो सारे आज के में ऑनलाइन आकर बैठ गए हैं। वो अलग बात है कि उन्होंने अपने कोचिंग की फीस अब तक भी कम नहीं की है, वो उनकी इतनी देखने को मिल रही है, एक लाख साठ हजार, एक लाख सत्तर हजार, दो सौ, दो लाख, तो वो इतनी चल रही है। पर लेकिन इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर यह कि सारे अब ऑनलाइन आकर बैठ चुके हैं, ठीक है। तो ये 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 बोल सकते हो मोटे मोटे तौर पर कि सारे लुटेरे जो हैं वो ऑनलाइन आकर बैठ गए, ठीक है। मतलब नाम नहीं ले रहा हूँ मैं किसी का, उसको उस तरीके से काउंट मत करना। पर हाँ ये है कि चीज़ें कम से कम समझना चाहिए कि लोगों की इनकम गिर रही है, ऑनलाइन तुम आ गए हो यहाँ पर, तो यार थोड़ी फीस वगैरह डाउन करो, लोगों को थोड़ा सा समझो एक तरीके से, कम से कम ऐसे कि जो वेल टू डू फैमिली है, जो अच्छा कमाने वाले हैं तो पैसा दे पा रहे हैं, पर लेकिन जिनकी कंडीशन खस्ता है उनके लिए तो थोड़ा बहुत तो करो, कुछ तो डिस्काउंट दो, पर लेकिन कोई देता ही नहीं है। और देखने को वो मिलेगा आप लोग अगर ढंग से देखोगे ना ये सारी चीजें, इनमें कुछ अच्छा नहीं है, वो ऐसा कुछ ऐसा पढ़ाएंगे आप लोगों को, बस क्या रहता है इंसान को ये लगता है ना कि ज्यादा पैसे देगा तो ज्यादा अच्छी पढ़ाई होती है, ऐसे होता ना तो सारे ऊंची ऊंची कोचिंग वाले जो है वो आईएएस बने फिरते, कभी कोई रिक्शे वाला गरीब परिवार का लड़का जो है वो कभी आप लोगों को देखते हुए नहीं मिलता, ठीक है। पर सिलेक्शन कभी भी कोचिंग नहीं कराता आप लोग यार, सिलेक्शन हमेशा आप लोगों की मेहनत कराती है। ऐसा नहीं कि कल को मैं आप लोगों को पढ़ाने लगूंगा एक पर्टिकुलर कोचिंग खोलकर और मैं सिलेक्शन करा दूंगा सबका, ऐसे कुछ नहीं होने वाला है। जहां पर आप लोगों का मन लगे, जहां पर आप लोगों को टीचर जो है वो पढ़ा रहा है वो समझ में आए, वो वाली चीजें आप लोगों को सिलेक्शन कराती है हमेशा, ठीक है।
तो हमेशा रिसोर्सेज को इसी तरह वेस्ट मत करो, अपने जो रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर थोड़ा सा ट्रस्ट भी करो। ऐसा नहीं कि सामने वाले ने जो बोल दिया बस वहीं जाकर मुंह मारने लगे कि हाँ इसने बोल दिया यही चीज़ें सही हैं। मतलब कई बार आप लोगों को टॉपर भी ऐसी चीज़ें बोलते हुए नजर आएंगे कि वो क्या करते हैं, वो बेसिकली किसी कोचिंग के बारे में जहां पर किसी के प्लेटफॉर्म पर जाएंगे तो वहां पर बोल देंगे कि हाँ मैंने यहाँ से किया है, दूसरे पे जाएंगे वहां पर बोल देंगे मैंने यहाँ से किया है। तो उनकी ये चीज़ें चलती रहती हैं। क्यों? क्योंकि उसके लिए उनको भाई साहब प्रॉपर सपोर्ट सपोर्ट मिलता है उस चीज़ के लिए, उनको वो काम करने का, ठीक है। तो इसलिए आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें तो अपने आप सोचकर समझकर, किसके बोलने पर काम नहीं करना है। एक बार नहीं कहते पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, तो कोई भी चीजें पहले इस्तेमाल करके देखो, अगर आप लोगों को लग रहा है अंदर से सेटिस्फेक्शन मिल रहा है और लोगों से पूछने के बाद में, तो ही आप लोग उस चीज को यूज करो, ठीक है। एक जगह नहीं कई जगह पूछने के बाद में। आगे बात करते हैं यहाँ पर वुमेन के ऊपर, महिलाओं के ऊपर अलग इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। सबसे ज्यादा जो जॉब गई वो लड़कियों की गई, ठीक है। समझ सकते हो आप लोग यहाँ पर कंडीशन क्या देखने को मिली, क्योंकि लड़कियों के ऊपर अलग से बर्डन आ गया, बाहर का तो देखना ही देखना था पहले, अब यहाँ पर घर का इतना बर्डन आ गया, सब घर में आ गए, लोग बीमार हो रहे हैं, तो इसके चलते इसी के साथ में एजुकेशनल जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन है उनको अलग तरीके से देखने को मिला, खासकर जो ऑफलाइन चल रहे थे वो सारे बंद हो गए, तो लोगों के ऊपर अलग से इंपैक्ट देखने को मिला। जिसके पास में इंटरनेट था वो तो अपनी इज्जत बचाकर चला गया, इज्जत बचाकर मतलब वो तो अपना काम निकाल कर चला गया, पर जिसके पास में इंटरनेट था वो भाई साहब घुटनों पर आ गया। तो ये इशू आप लोगों को देखने को मिले। तो क्या रिकवरी होगी? तो हाँ भाई साहब रिकवरी तो होगी, पर लेकिन आराम से नहीं होगी, ठीक है। तो no real recovery in the form of pandemic. तो विदाउट द ब्रॉड बेस एक तरीके से अगर प्रॉपर एक ढांचा बनाकर चलो, आप लोगों का सिलेक्शन होना है तो क्या करना है आप लोगों को, आप लोगों को प्रॉपर प्लानिंग करनी पड़ेगी। अच्छा पहले कोई टॉपिक कवर करना है तो उस टॉपिक को ऐसे देखना है, अच्छा प्रीलिम्स में आएगा तो ऐसे लिख देंगे, मेंस में आएगा तो ऐसे लिख देंगे, अच्छा इंटरव्यू में तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हर एक लेवल पर उस टॉपिक को आप लोगों को तैयार करना है, ठीक है। उसका करंट का पोर्शन तैयार करना है, स्टेटिक यानी कि बैकग्राउंड की इंफॉर्मेशन तैयार करनी है, जो कि मैं आप लोगों को हमेशा तैयार कराता हूं। तो इससे क्या होगा, लंबी रेस के घोड़े आप लोग बन जाएंगे। वरना क्या रहेगा, वरना आप लोगों को पता चलेगा अच्छा पहले प्रीलिम्स निकाल लेते हैं, अच्छा प्रीलिम्स निकाल लो फिर अगले दिन मेंस निकाल लेना, मेंस नहीं निकला फिर इंटरव्यू में भी नहीं पहुंचोगे, एक, एक साल में प्रीलिम्स निकालो, अगले साल में मेंस, अगले साल में इंटरव्यू, तो ऐसे थोड़ी ना चलता है। तो कोशिश ये करनी है कि एक ही साथ में सारी चीजें आप लोगों को प्रिपेयर करके चलनी है। तो यहाँ पर सारे सेक्टर को एक ब्रॉड बेस अप्रोच आप लोगों को लेकर चलनी पड़ेगी और यहाँ पर एक सस्टेनेबल रिकवरी पॉसिबल है अगर आप लोग प्रॉपर वे में ये हेल्थ और सेफ्टी के ऊपर फोकस करें। पहले तो लोगों की हेल्थ जरूरी है, हेल्थ रहेगी तो सारी चीजें सही चलेंगी, ठीक है। इसी के साथ में प्लानिंग करनी पड़ेगी पॉलिसी मेकर को, और जो इनफॉर्मल सेक्टर है, जैसे रेडी लगाने वाले, ठेले लगाने वाले या माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज जो घर में अपना धंधा चला रहे हैं, तो उनके ऊपर भी फोकस देकर चलना पड़ेगा जब चीजें रुकेंगी। और अपने देश के अंदर तो ये काफी बड़ा सेक्टर है, खासकर अगर बात करें तो हमारे देश को तो और अच्छे से फोकस इस पर देना चाहिए, ठीक है। तो हमारी कंट्री को अलग से स्पेशल जो काम यहाँ पर थोड़ा करना पड़ेगा, तो ये बातें आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कि इंडिया को अगर स्पेसिफिकली आप लोग देखो तो हमारी कंट्री में खासकर वुमेन के बारे में बात कर लो, लेबर फोर्स के बारे में बात करो, स्किल डेवलपमेंट के बारे में बात करो, तो ये एरिया काफी ज्यादा जरूरी है, अलग लेवल पर जाकर काम करना पड़ेगा। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जिसको एल, जिसको आप लोग आईएलओ बोलते हो, 1919 में बनाया गया था और 2019 में याद रखिएगा इसको अभी पूरे 100 साल पूरे हुए थे, ठीक है। तो इसलिए भी यहाँ पर ये रिसेंटली अभी न्यूज में था। बनाया किस लिए गया था, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पता नहीं क्या इनको मैंने क्या क्या, क्या कहते हैं कि, कि खुजली हो रखी है एग्जामिनर को, ये क्वेश्चन बड़ी बार पूछा गया किसी भी एग्जाम में, कई सारे State PSC में मैंने देखा रिसेंटली अभी पूछा गया था ये क्वेश्चन।
ट्रीटी ऑफ जो यहाँ पर बात की जा रही है वर्साय के बारे में, तो आप लोगों को बताना है कि यहाँ पर ये जो थी जब world war world war first जो खत्म हुई यहाँ पर, उसके बाद में आप लोगों को देखने को मिली। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट कब खत्म हुई थी, कल ही बताया था, बताइए कब खत्म हुई थी। तो इसके बेस पर यहाँ पर यह निकल कर आया कि आज की डेट में ऑल ओवर वर्ल्ड में जो लेबर मार्केट है वो वहां पर कैसे लेकर आप लोगों को चलनी है। तो ये यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशन का बच्चा है जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, 1946 में यहाँ पर ये एजेंसी जो है ये सामने निकल कर आई थी। ये बेसिकली इस तरीके से लेकर चलती है ताकि आज के डेट में सबको साथ लेकर चला जा सके। तो ट्राइपार्टाई ऑर्गेनाइजेशन की बात की जा रही है, यानी कि तीन पार्टी। तीन पार्टी मतलब कौन, एक तो लेबर फोर्स होगी, काम करने वाले। जब काम करने वाले तो किसी ने काम भी दिया होगा, एक कंपनी होगी। अब कंपनी मान लीजिए लेबर को लूटने लगी तो कौन आएगा पिक्चर में, तो गवर्नमेंट आएगी। तो कंपनी, गवर्नमेंट और काम करने वाले तीनों को जब मिलाकर काम करते हैं तो उसमें बैलेंस बनाने का काम करती है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, जो कि यहां पर बात करते हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। तो लेबर मतलब जो वर्किंग फोर्स है, तो उसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। इसी के साथ में यहां पर इंटरनेशनल जो लेबर ऑर्गेनाइजेशन है उसके जो मेंबर हैं, तो इंडिया फाउंडिंग मेंबर है, यानी कि जब बना जब से हम लोग इसके साथ में जुड़ गए थे, और एक सौ सतासी यानी कि वन एटी सेवन मेंबर हैं। इन 2020 में इंडिया के द्वारा एज्यूम की गई चेयरमैनशिप, जो यहाँ पर इसकी गवर्निंग बॉडी है आईएलओ की, तो उसकी चेयरमैनशिप भी हमारे पास देखने को मिली। हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है। इंटरेस्टिंग चीज है, इसको नोबेल पीस प्राइज मिल चुका है 1969 में, जो आप लोगों को पता रखना है, ठीक है। इसके द्वारा काफी लार्ज स्केल पर फर्टर्निटी, जो लोगों के बीच में जो पीस है, इसी के साथ में डिसेंट वर्क के ऊपर काम किया गया और एक तरीके से टेक्निकल असिस्टेंस कई सारी डेवलपिंग कंट्री को प्रोवाइड कराया कि कैसे अपनी वर्क फोर्स को आप लोगों को रखना है। तो बहुत सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो काफी बेहतरीन और एक प्यारी ऑर्गेनाइजेशन जिसने काफी सारा काम किया है दुनिया में लोगों की हेल्थ को, जो लोगों की हेल्थ को सुधारने के लिए, तो उसको बोलते हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो बेसिक चीजें, आई होप कि आप लोगों के माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी आई होगी, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए यार बिल्कुल भी, ठीक है। तो पूरा आर्टिकल काफी डिटेल में समझ लिया कि कहां कहां पर क्या क्या इशू देखने को मिल रहा है, क्यों जॉब नहीं मिल रही है, कहां पर क्या कंडीशन है और कहां से ये आर्टिकल उठाया गया है। तो सारी बातें एक एक कर कर मैंने आप लोगों को बता दी। अब कोई कंफ्यूजन हो तो बताएगा, उसको फिर दूर किया जाएगा। कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, कमेंट बॉक्स आप लोगों के लिए ओपन है, इसलिए ताकि आप लोग अपनी बातें रख सकें। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलते हैं। ये है यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी और इन्वायरमेंट के बारे में। अभी बायोडाइवर्सिटी और इन्वायरमेंट के बारे में अगर आप लोगों को बात करें तो हुआ क्या, अभी रिसेंटली आप लोगों को पता है हमारी हरकतें कैसी हैं। ब्राजील में कुछ दिनों पहले जंगलों में आग लग रही थी, अमेजन के फॉरेस्ट में आप लोगों ने सुना था ना, ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारी आग लगी थी, दुनिया भर के जीव जंतु मारे गए थे। तो हम लोग बेसिकली ऐसी ऐसी हरकतें कर रहे हैं आज के में कि पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो काफी ज्यादा बढ़ता हुआ जा रहा है। तो यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी और इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ से ये पेपर में आप लोगों का क्वेश्चन बन सकता है। इसी के साथ में बात करें अभी अमेरिका, सारे जो नहीं ना एक तरीके से आप लोगों ने देखा होगा ठाली आदमी है घर में नहीं कि जो वो नहीं है चलो यही कर लेते हैं, तो ये सारे काम आप लोग अमेरिका के लोग करते हुए नजर आएंगे बेसिकली साइंटिस्ट, क्योंकि उनके पास में इतना टाइम है, वो चाहते हैं कि जाकर कि मार्स ग्रह पर जाकर उसकी मिट्टी को खोजने लगते हैं, मिट्टी कैसी है, ठीक है, कहीं कोई टुकड़ा मिल गया उस पर रिसर्च करने लगते हैं, क्योंकि पेट से भरे हुए आदमी है, ये सारे काम डेवलप्ड कंट्री करेगा। अब हमारे जैसी कंट्री है, ठीक है, अब भाई साहब यहाँ लोगों को जॉब नहीं मिल रही है, लोगों को रोटी नहीं मिल रही है, आप लोगों को लगता है वो लोग देखेंगे कि चांद पे पानी है कि नहीं है, वो कह रहे हैं हमारे घर में पानी नहीं आया भाई साहब, दो दिन से बिजली नहीं आ रखी है, ठीक है, टंकी खाली पड़ी है सुबह से, मतलब चार पांच दिन से नहाए नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है, वो चांद पे पानी खोजेंगे जाकर। तो ये काम कौन करेगा, हमेशा वो इंसान करेगा जो पेट से भरा हुआ है। आप लोगों ने सुना ना, पहले पेट पूजा बाद में काम दूजा। तो हमेशा ये ऐसे ऐसे काम इसलिए अमेरिका वाले करते हैं क्योंकि खाने पीने में कोई दिक्कत नहीं है, सारी चीजें वेल स्टैब्लिश है, वेल टू do family वाले लोग वहां पर रहते हैं और दुनिया को एंजॉय कर ही रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर अमेरिका की एजेंसी ये हरकतें करती नजर आती है। उनके द्वारा 2021 का अभी बताया गया कि छठा सालवा ऐसा साल है जो दुनिया में सबसे गर्म है। ये किसके द्वारा बताया गया? डाउन टू अर्थ मैगजीन का है ये आर्टिकल भी यहाँ पर इन्वायरमेंट का। डाउन टू अर्थ यानी कि अर्थ के ऊपर जो भी दिक्कतें देखने को मिलती है ना, मेनली इन्वायरमेंट से रिलेटेड या प्लास्टिक से रिलेटेड या फिर कोई और इसे टेम्परेचर बढ़ गया, ये सब चीजें, तो ये यहाँ पर सॉरी ये यहाँ पर चीजें बताती है, ठीक है। तो समझते हैं क्या क्या बातें की जा रही है। तो बोला गया कि यहाँ पर लास्ट 10 साल में अगर देखो यहाँ पर, तो वार्मेस्ट ईयर अगर आप लोग बात करोगे तो यहाँ पर बिगन किया गया था 1880 से। यहाँ पर ये क्या मतलब है, इंडस्ट्रियल जब रिवॉल्यूशन आना स्टार्ट हुआ था ना, जब ब्रिटेन के अंदर में कपड़े बनाने की जो उद्योग क्रांति आई थी, तो उसके बाद में चीजें चेंज होना स्टार्ट हो गई। तो उसी को ये भी काउंट करते हुए चलते हैं यहाँ पर। तो डेटा कलेक्ट किया गया यूएसए की जो स्पेस एजेंसी है नासा के द्वारा, नेशनल जो, अच्छा चलिए नासा की आप लोगों को बताइए फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके द्वारा नेशनल ओशनिक और एटमॉस्फेरिक जो एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है, इसके साथ में मिलकर डेटा को इकट्ठा किया गया। और यहाँ पर बात करते हैं तो अर्थ 2021 में तो इनके द्वारा देखा गया कि 1.1 डिग्री सेल्सियस वार्मर है अगर नाइनटीन सेंचुरी के साथ में आप लोग इसको कंपेयर करते हैं, यानी कि जब से इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन स्टार्ट हुआ, औद्योगिक क्रांति स्टार्ट हुई, तब से टेम्परेचर बढ़ना स्टार्ट हो गया और अभी टेम्परेचर बढ़ता ही जा रहा है। तो अलग अलग लेवल पर कहां कहां पर टेम्परेचर बढ़ रहा है उसको यहां पर दिखाने की कोशिश की जा रही है। यहां पर कहीं जगह आप लोगों को एवरेज देखने को मिलेगा, कहीं पर कूलर देन एवरेज और कहीं पर वार्मर देन एवरेज, कहीं पर ज्यादा गर्म और कहीं पर ज्यादा ही ज्यादा गर्म, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों को इस तरीके से अलग अलग जो पैचेज यहां पर दिखाए गए ना ये, तो ये पूरा उस तरीके से दिखाने की कोशिश की जा रही है कहां कहां पर क्या क्या दिक्कत देखने को मिल रही है। अब यहां पर कई सारी इंटरेस्टिंग चीजें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। जैसे कि सबसे पहले बात करते हैं, अगर कोई आप लोगों से डायरेक्ट पूछ ले, डायरेक्ट कोई क्या पूछेगा, मैं ही पूछूंगा, पहले मैं ही मजे लूंगा ना। <laughs> अगर कोई पूछ ले आप लोगों से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ज्यादा गर्म होता है फिर सदर्न हेमिस्फीयर, तो बताइए वीडियो को पॉज करके कौन सा ज्यादा गर्म होता है। एन में लिखेगा नॉर्दर्न और एस में लिखेगा सदर्न, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आएगा अभी क्यों होता है और कहां पर होता है, तो वो मैं चीजें समझाता हूँ। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की जो लैंड है वो थर्ड हाईएस्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा 2016, 2020 और अभी यहां पर 2021, ठीक है। अगर बात करें यहां पर सदर्न हेमिस्फीयर में जो टेम्परेचर है वो नाइन्थ हाईएस्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। अच्छा, मैं आप लोगों से पूछता हूं एक मिनट के लिए अगर वीडियो को पॉज करके कि पानी ज्यादा जल्दी गर्म होता है या फिर आप लोगों को लगा कि जमीन ज्यादा जल्दी गर्म होती है, यानी कि पानी है एक जगह और एक जगह जमीन है तो लैंड मास है, तो कौन सा ज्यादा जल्दी गर्म होगा, मिट्टी ज्यादा गर्म होगी जल्दी या पानी ज्यादा जल्दी गर्म होगा? तो जब आप लोग जाकर इस चीज को सर्च करेंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा जो मिट्टी जो है वो ज्यादा गर्म होती है, यानी कि सोइल जो है वो ज्यादा जल्दी गर्म होती है एज कंपेयर टू पानी के, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जाओगे, यहाँ पर देखिए छोटा सा साउथ अमेरिका का छोटा सा एक पोर्शन हो गया, यहाँ पर उंगली सी लटकी हुई है, थोड़ा सा यहाँ पर बेसिकली अफ्रीका का हो गया और ऑस्ट्रेलिया हो गया। पर लेकिन ऊपर जाओगे रसिया हो गया, अफ्रीका का ऊपर वाला हो गया, यूरोप हो गया, नॉर्थ अमेरिका हो गया, साउथ अमेरिका थोड़ा सा पोर्शन हो गया। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या है, ज्यादा मिट्टी है, तो जहां ज्यादा मिट्टी होगी तो वहां टेम्परेचर ज्यादा बढ़ेगा, नॉर्मल सी बात है। तो इसलिए नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज्यादा आप लोगों को टेम्परेचर बढ़ता हुआ नजर आएगा as compare to southern hemisphere में, ठीक है। सी सरफेस अगर टेम्परेचर के बारे में बात करें तो हाईएस्ट सी सरफेस जो टेम्परेचर है वो ऑब्जर्व किया गया अटलांटिक वाले ओशन में और पैसिफिक वाले ओशन में, ठीक है।
तो अटलांटिक ओशन हो गया यहाँ पर अमेरिका और अफ्रीका के बीच में, और पैसिफिक ओशन हो गया इधर जो आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अगर बात की जाए यहाँ पर तो seventh highest ocean heat continent आप लोगों को देखने को मिला लास्ट सेवन ईयर में। जब बात करें यहाँ पर 2015 से लेकर 2021 तक, रटनी नहीं है चीजें कुछ भी, समझ में आनी चाहिए कि हो क्या रहा है और क्यों हो रहा है। अगर जब तक क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है ये दो चीजें आप लोगों की समझ में आ जाए तो आधे से ज्यादा काम वैसे ही सुधर जाता है आप लोगों का। अब रीजन क्या है यहाँ पर, देखिए किसी भी चीज के पीछे ना क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये सारे क्वेश्चन अगर आप लोगों के माइंड में आने स्टार्ट हो गए ना तो ये समझो आप लोग न्यूटन बनना स्टार्ट हो जाओगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें थोड़ा सा समझा करो तभी आप लोग अच्छे से चीजों को समझ पाओगे। सबसे पहले गंदी बदतमीजी कौन कर रहे हैं, हम लोग कर रहे हैं, यानी कि ह्यूमन एक्टिविटी। अब भाई साहब इतने बड़े बड़े पावर प्लांट लगा दिए, कहीं आप लोग कोयला जला रहे हो, कहीं आप लोग लकड़ी जला रहे हो, कहीं आप लोग यहाँ पर गाड़ियां चला रहे हो, कहीं पेट्रोल जला रहे हो, कहीं आप लोग मिट्टी का तेल जला रहे हो, ठीक है, कहीं आप लोग पॉलिथीन जला रहे हो, कहीं आप लोग भट्टे चला रहे हो, ठीक है, कहीं आप लोग एनर्जी क्रिएट कर रहे हो, कुछ और काम कर रहे हो, तो कुछ ना कुछ चलता ही रहता है जमीन पर हर टाइम, किसी न किसी देश के किसी न किसी कोने में कुछ ना कुछ हमेशा जलता हुआ नजर आएगा। और जब भी कुछ भी जलेगा उसमें से आप लोग कार्बन डाइऑक्साइड निकलती हुई नजर आएगी, ठीक है, ग्रीन हाउस गैस निकलती हुई आएगी। अगर यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है, चलो फिर भी समझ में आता है, कुछ कुछ ऐसे एरिया जहां पर आप लोगों को सी एच फोर यानी कि मीथेन निकलती है, और जहां पर भाई साहब कार्बन डाइऑक्साइड की कंपेयर में मीथेन निकल गई, तो मीथेन जितना यहां पर काम करती है वो कार्बन डाइऑक्साइड के कंपेयर में 80 गुना ज्यादा पावरफुल आप लोगों को गैस देखने को मिलेगी। पर गनीमत यह है कि ज्यादा लंबे समय तक इन्वायरमेंट में टिकती नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा सही है। सोचो कि जितने लंबे समय तक कार्बन डाइऑक्साइड टिक जाती है, इतने लंबे समय तक अगर मीथेन टिकने लगती तो अब तक आग जो है, जो पृथ्वी जो है वो अब तक उबलती हुई आप लोगों को नजर आती। इतना खतरनाक कंडीशन यहाँ पर देखने को मिलता। अभी फिलहाल अगर बात करें, ये जो ग्रीन हाउस गैस है ये जमीन का टेम्परेचर बढ़ाती है, और जमीन के टेम्परेचर बढ़ने की वजह से यहाँ पर आज के में आर्टिक ओशन हो गया, सी लेवल है, जिससे समुद्र से मान लीजिए बर्फ जहां जहां पर है पिघलेंगी, पिघले के बाद में कहाँ आएगी, तो भाई साहब नदियों के थ्रू होती कहां पर आएंगी, तो ओशन में गिरेगी ना, समुद्र में गिरेगी। अब समुद्र में गिरेगी तो समुद्र का लेवल बढ़ेगा और फिर दिक्कत देखने को मिलेगी। तो उसके बारे में बात करूंगा, एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल आप लोगों को जानने को मिलेगा। तो इसकी वजह से जो एनिमल है जहां पर पानी भर जाता है वो डूबने स्टार्ट हो जाते हैं, वो छोड़कर और इंसान भी जाना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये हरकतें आप लोगों को यहां पर देखने को मिल जाती है। तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता हुआ जा रहा है, अगर अपने देश के बारे में बात करें तो inter governmental panel on climate change, इसके बारे में कई बार मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूं, इसको आईपीसीसी बोलते हैं। आईपीसीसी के द्वारा अभी सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट यानी कि चेक किया गया और छठी असेसमेंट रिपोर्ट का पार्ट वन अभी इनके द्वारा प्रस्तुत किया गया। तीन पार्ट में ये रिपोर्ट है, पार्ट सेकंड और पार्ट थर्ड जो है वो 2022 में अभी इनके द्वारा प्रस्तुत किया जाएगा। तो the physical science base in August 2021 में इनके द्वारा जब यहाँ पर टाइटल देकर ये रिपोर्ट प्रस्तुत की गई, रीजन क्या था प्रस्तुत करने का एक पार्ट, इसका रीजन ये था कि कोई कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी होने वाली थी 26, इनको लगा कुछ तो यहाँ पर इनको बता दें कि भाई साहब सुधार लेना चाहिए वरना फिर हमारे बस की बात नहीं है। ये क्या होता है, इसमें दुनिया भर के साइंटिस्ट इकट्ठे होते हैं और वो देखते हैं कहां कहां पर क्या क्या दिक्कतें देखने को मिल रही है और उन दिक्कतों का सोल्यूशन निकालने की बातें करते हैं। तो यहाँ पर मिलजुल कर यहाँ पर एक तरह सोल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं, बताते हैं दुनिया में जो जो लीडर हैं कि भाई साहब सुधर जाओ वरना सुधार दी जाओगे क्लाइमेट के द्वारा। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट स्पेसिफिक अगर फाइंडिंग के बारे में बात करें, यानी कि हमारे वाला जो कॉन्टिनेंट है उसके बारे में अगर आप लोग बात करेंगे तो बात की जा रही है कि हीट वेव और ह्यूमिड हीट वेव जो स्ट्रेस है वो काफी ज्यादा देखने को मिला। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में साउथ एशिया जिसमें हमारा देश भी आता है उसके अंदर काफी दिक्कतें देखने को मिली। मतलब मतलब यहाँ पर यह मानसून का पैटर्न आप लोगों को नजर आएगा, कहीं पर तो इतनी बारिश हो गई कि बाढ़ आ गई, कहीं पर ऐसे ही पानी की बूंद के लिए लोग तरस गए। साउथ वेस्ट मानसून जो है वो डिक्लाइन आप लोगों को होती नजर आ रही है। सी का टेम्परेचर जो है वो आप लोगों को बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में सबसे ज्यादा लोग मैक्सिमम आप लोगों को यहीं पर रहते हुए नजर आएंगे पॉपुलेशन के बेस पर अगर मैं आप लोगों को बातें करूं, ठीक है। तो यहाँ पर इसलिए आप लोगों को अलग पैटर्न नजर आएगा। नॉर्मल इंडियन सब कॉन्टिनेंट में टेम्परेचर ज्यादा बढ़ा है एज कंपेयर टू अगर बात करें दूसरे एरिया में, यानी कि वर्ल्ड में तो डेढ़ से दो हो गया है, पर यहाँ पर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एक से सीधा दो हो गया है। तो यहाँ पर डबल रफ्तार से टेम्परेचर बढ़ रहा है इस एरिया में। तो क्या हम लोगों ने कोई सॉल्यूशन निकालने की बात नहीं की है? अभी गए तो थे मोदी जी कसम खा के आए पांच पांच कसम कौन सी थी कि कबूल है, कबूल है, कबूल है, कबूल है और कबूल है। तो क्या क्या कबूल है? पहला कबूल है तो ये था कि भाई साहब पचास पचासी सॉरी पांच सौ गीगावाट हम लोग दो हज़ार तीस तक बेसिकली नॉन फॉसिल एनर्जी की कैपेसिटी यहां पर हम लोगों को करनी है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, रिन्यूएबल एनर्जी को 500 गीगावाट कर दिया, पहले 450 गीगावाट था, 50 और ऐड कर दिया। जो बाइडन ने बोला तुम टेंशन मत लो, मैं हेल्प करूंगा, तुम आगे चलो, ठीक है। मोदी जी आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। तो जो बाइडन ने यहाँ पर जो है 50 और बढ़वा दिया। मोदी जी बोले पीछे हट मत जाना, पता चला तुम निकलने यहाँ और फिर हमारे ऊपर बढ़ गई सारी चीजें। जो बाइडन ने बोला ठीक है भाई साहब, काम करेंगे मिलके साथ में, ठीक है। पचास प्रतिशत एनर्जी रिक्वायरमेंट जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी से लाएंगे दो हज़ार तीस तक का, ठीक है। तो ये बोला गया। इसी के साथ में रिड्यूस करने की बात की जा रही है टोटल जो भी प्रोजेक्शन होता है कार्बन एमिशन का दो हज़ार तीस तक का, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड को भी खत्म करेंगे, पिचकारी से देखो कैसे करते हैं, खींच खींच कर खत्म, ठीक है। रिड्यूस करेंगे कार्बन इंटेंसिटी अगर बात करें तो बोला गया कि 45% तक यहां पर दो हज़ार तीस तक खत्म करेंगे। और इसी के साथ में यहां पर अचीव करेंगे नेट जीरो। नेट जीरो मतलब दो हज़ार सत्तर तक का जितना कार्बन डाइऑक्साइड जो हम लोग रिलीज करेंगे उतना ही उसको फिर सबज्यूम करेंगे, यानी कि उसको खींचेंगे। तो ये पांच जो यहां पर पांडव की कसम यहां पर खाई गई, तो यहां पर इसको अचीव करने की बात की जा रही है। तो देखते हैं कितना इसमें से अचीव कर पाते हैं। तो क्या कुछ करने के लिए प्लान बनाए? हाँ भाई साहब बिल्कुल प्लान बनाए, ऐसे थोड़े ना हवा में बातें कर दी जाकर। ऑलरेडी इंटरनेशनल सोलर अलायंस हमारा चल ही रहा है, coalition for disaster resilient infrastructure, यानी कि ऐसे ढांचे बनाना जहां पर हम लोग डिजास्टर को हैंडल कर सकें, वो चल ही रहा है। विंड एनर्जी की बात कर लो, सोलर की बात कर लो, हाइड्रो की बात कर लो, जियोथर्मल की बात कर लो या बायोमास की बात करो, तो ऐसा नहीं है भाई साहब काम नहीं कर रहे हैं, तो काम किया जा रहा है, पर लेकिन जितनी पॉपुलेशन है ना हमारी देश की, जितनी आबादी है उसके हिसाब से और तेज काम होना चाहिए, तो ये आप लोग बोल सकते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में बात करें तो renewable energy capacity, non fossil fuel, यानी कि आज के में बात करें नॉन फॉसिल फ्यूल को किस तरीके से इंक्रीज करना है, तो इसके ऊपर भी पूरा फोकस दिया जा रहा है। तो इंक्रीज करने की बात करें मोर देन 25%, ठीक है, पास्ट सेवन ईयर में, और 40% के करीब टोटल और मिक्स्ड को लेकर चल रहे हैं, यानी कि अलग अलग एरिया में स्टेप उठाए गए, ऐसा आप लोग नहीं बोल सकते कुछ नहीं किया गया है, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट था यहाँ पर, जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। अब ये आर्टिकल मैंने आप लोगों से डिस्कस किया, इसी के मिलता जुलता एक और आर्टिकल है जो कि आप लोगों को जानने को मिलेगा। ये भी इंपॉर्टेंट लोकेशन भी यहां पर आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बात करेंगे इंडोनेशिया के बारे में। आप लोग बोलोगे एक बार दिखाओ तो सर कहां पर इंडोनेशिया, तो आइए भाई साहब, ये है अपनी प्यारी कंट्री, यहां से आओगे तो नीचे आप लोगों को इंडोनेशिया देखने को मिल जाएगा। ये है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में बर्बादी इतनी होगी, सोचो हमारी दिल्ली में पानी भर जाए, हम लोग बोले दिल्ली को कैपिटल ट्रांसफर करके हम लोग नोएडा बना रहे हैं, ठीक है।
या फिर कोई और एरिया बना रहे हैं। तो क्या हो गया, मतलब दिल्ली डूबने वाली है। तो यहाँ पर इंडोनेशिया की जो कैपिटल है जकार्ता, वो डूबने वाली है, तो उसको बचाने के चक्कर में यहाँ पर नई कैपिटल यहाँ पर बनाने जा रहे हैं यहाँ पर ये, ठीक है। और इसका नाम क्या है, संतरा। संतरा है कैपिटल का नाम? नहीं भाई, संतरे के सामने नू और लगा लेना, नु संतरा, ठीक है। तो यहाँ पर नु संतरा है इसकी कैपिटल, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, अब तो नहीं भूलोगे ना कि इंडोनेशिया की नई कैपिटल कौन सी बनने वाली है, तो संतरा नु संतरा, ठीक है। तो ये इस तरीके से याद रखना, ठीक है। तो बात की जा रही है यहाँ पर नु संतरा, ठीक है। तो ये इसकी कैपिटल होने वाली है। पहले कौन सी थी, जकार्ता थी। तो क्यों चेंज कर रहे हैं ये चेंज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर दिक्कतें बहुत ज्यादा देखने को मिल रही हैं। और पहले वाली जो जकार्ता हुआ करती थी यहाँ पर ये, वो कौन से आइलैंड पे थी, ये आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। अभी बताऊं तो बुर्नो आइलैंड पे यहाँ पर ये जाने वाले हैं, नया जो ऊपर वाला आइलैंड है यहाँ पर ये, ठीक है। तो इस पे जाने वाले हैं, यानी कि पूरा एक आइलैंड ट्रांसफर कर रहे हैं यहाँ पर ये। तो प्रेसिडेंट जो यहाँ पर जोको विडोडो है, अप्रैल 2019 में उनके द्वारा बोला गया कि यार टाइम बहुत ज्यादा पानी का लेवल बढ़ रहा है, पता चला कल को बह गए सारे, क्योंकि सब कुछ यहीं पर रहेगा, जहां कैपिटल होगी वहां सारा सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसके चलते दिक्कतें देखने को मिलती है। तो जकार्ता जो है वहां पर अगर बात करें, जावा सी आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी के साथ में यहाँ पर और भी आसपास में कई बार है एक तरीके से कि साइक्लोन आते रहते हैं इस पर्टिकुलर एरिया में, दिक्कतें निकल कर आती हैं, तो इसलिए बोला गया कि इसको यहाँ पर आगे लेकर चलेंगे। तो इंडोनेशिया के सुमित्रा, जावा, इसी के साथ में यहाँ पर इंडोनेशिया का जो बुर्नो आइलैंड है यहाँ पर ये ये आप लोग कलीमंतन में आप लोगों को देखने को मिलेगा। बेसिकली कलीमंतन ये पर्टिकुलर एरिया है इनका, यहाँ पर जहां पर ये नई कैपिटल बनाने जा रहे हैं, तो यहाँ पर ये आप लोगों को नजर आएगा, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर ऊपर भी कई सारी चीजें हैं, देखिए न्यू पापुआ गुनिया हो गया, यहाँ पर थोड़ा सा देखोगे मैप में आप लोग जाकर इसको निहारना एक बार, इसके आसपास कौन सी कंट्री है आप लोग समझ पाओगे। तो हिंदू के अंदर काफी अच्छे से आर्टिकल कवर किया गया था, डिटेल में समझ लेते हैं रीजन क्या है रिलोकेट करने के। सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर यह आई गई, जकार्ता जो है आज के डेट में, ठीक है, तो सीरियस ढांचागत प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलेगी। यानी कि दिल्ली, पुरानी दिल्ली और नई दिल्ली में अगर आप लोग डिफरेंस देखोगे जाकर तो नजरों से आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि कैसा ढांचागत विकास हुआ है, तो कैसे सुधारना है, तो वो पैटर्न में समझना पड़ेगा, तभी जाकर चीजें सुधरेंगी। उसी तरीके से यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जकार्ता जो है वो बहुत सारी जनता यहाँ पर रहती है, इसके चलते बहुत सारे लोग जो है यहाँ पर है, बोला गया तीस मिलियन के करीब लोग हैं यहाँ पर जकार्ता के अंदर। तीस मिलियन का मतलब क्या होता है, एक मिलियन में दस लाख होते हैं, तीस मिलियन में तीन सौ लाख हो गए, तो सीधे सीधे तीन करोड़ आप लोग बोल सकते हैं। और अगर पॉपुलेशन के मामले में अगर आप लोग बात करो, चाइना में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है जो कि दुनिया की अट्ठारह प्रतिशत पॉपुलेशन है, इंडिया में दुनिया की लगभग आप लोगों को सत्रह प्रतिशत अब अठारह प्रतिशत होने वाली है हमारी भी, यूएसए तीसरे नंबर पर चार प्रतिशत और इंडोनेशिया चौथे नंबर पर सबसे ज्यादा पॉपुलस कंट्री है, ठीक है। तो इससे आप लोग एक अंदाजा लगा सकते हैं कि पॉपुलेशन इंडोनेशिया के अंदर भी कम नहीं है अगर आज के डेट में देखो। और एक मुस्लिम डोमिनेटेड कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी जो यहाँ पर इतनी सारी पॉपुलेशन है यहाँ पर, तो इसको कैसे टैकल करना है, कल को चलकर अगर डूब जाएंगे तो कैसे लोगों को बचाएंगे। तो बोला यह गया कि जकार्ता जो है वो आज के में सेंटर है जहां पर एडमिनिस्ट्रेशन, गवर्नेंस, फाइनेंस, ट्रेड सारी चीजें देखने को मिलती है। अगर कल को चल के जकार्ता ही डूबना स्टार्ट हो गया तो पूरे देश में त्राहिमाम हो जाएगी, उन्हीं राजा ही चला गया तो फिर कैसे काम चलेगा, तो कैपिटल ही बर्बाद होगी तो कैसे काम चलेगा। तो बोला कि यार कैपिटल बचा लो पहले और बाद में देखेंगे। तो इसीलिए यहां पर ये बेसिकली नुसंतरा में लेकर जा रहे हैं अपनी कैपिटल, जो कि आप लोगों को जकार्ता में देखने को मिल रही थी पहले, तो यहां से यहां छलांग लगा रहे हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे कुछ सहूलियत इनको रहेगी, ये बोला जा रहा है। तो अभी यहां पर अगर बात करें इंडोनेशिया की जो कैपिटल है ये इंडिपेंडेंट होता 1949 में, तब से यहाँ पर काफी ज्यादा पोल्यूशन और एक्सट्रीमली ओवर क्राउडेड देखने को मिलेगा। तो इसके चलते पहले ही बोला गया कई बार कि यार कैपिटल ट्रांसफर कर लेते हैं। तो अभी यहाँ पर जो जावा आइलैंड है, ठीक है, जावा आइलैंड से ब्रुनेई आइलैंड पर जा रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में बन जाएगा, ठीक है। एक तो कैपिटल का नाम जकार्ता से नुसंतरा और जावा से जावा से यहाँ पर ब्रुनेई आइलैंड, तो ये इंपॉर्टेंट आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पर ये चेंज जो किया जा रहा है इनके द्वारा, ये आप लोगों के सामने है यहाँ पर, जिसको यहाँ पर ये आगे लेकर चलने की बात की जा रही है। क्या यहाँ पर ये अकेली कंट्री जिसके द्वारा यहाँ पर ये महान काम किया जा रहा है, अपनी कैपिटल को चेंज किया जा रहा है? ऐसा हो ही नहीं सकता, दुनिया में कहीं एक ऐसी कंट्री हो नहीं सकती। ऐसे तो आप लोगों को पास्ट में भी देखने को मिलेगा। मलेशिया के अंदर यहाँ पर उनके द्वारा बेसिकली यहाँ पर बात की थी पुत्राजा, ठीक है। तो यहाँ पर पुत्राजा फ्रॉम कोलालमपुर, जहां पर 2003 में उनके द्वारा यहाँ पर इसको चेंज किया गया। नाइपाइडऊ फ्रॉम रंगून, आप लोगों ने सुना मेरे पिया गए रंगून, वहां से किया है टेलीफोन, तो ये रंगून हुआ करता था पहले, अब यहाँ पर ये नाइपाइडऊ हो गया, इनकी कैपिटल म्यांमार की। वो यहाँ पर मिलिट्री रूल बैठे ना वो भी, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ये एक तरीके से पूरा शासन जो है ये कई बार न्यूज में भी आता है। तो कोई पूछने लगे कोई पहली कंट्री भाई साहब ऐसा करने वाली, ऐसा कुछ नहीं है भाई साहब, पहले भी ऐसा हो चुका है। वो नहीं तन्नू वेड्स मन्नू वाली बात, वही बात है कि हाँ पहले भी ऐसा हुआ है, पहले भी मैं घोड़ी पर बैठा हूँ, ठीक है। उसका दोस्त आता है कि हाँ पहले भी ऐसा हुआ है, ये देखो <laughs> अब की बार गोली मारेगा सीधा, अगर ऐसी हरकतें मत करो, ठीक है। तो वही बातें हैं, तो पहले भी ऐसा हो चुका है। तो नुसंतरा जो है यहाँ पर ये लगभग हालांकि कोई पूछेगा नहीं है, छप्पन हजार एक सौ अस्सी हेक्टेयर में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो कि यहाँ पर कलीमंतन जो प्रोविंस है उसके अंदर में, ठीक है। बाकी ये लोकेशन आप लोग हल्का सा याद रखते हैं। तो काफी लार्ज स्केल पर जो वहां के इन्वायरमेंटलिस्ट हैं वो ये बोल रहे हैं कि तुमने यार जकार्ता तो बर्बाद कर दिया, ठीक है, अब तुम कहां पर आ रहे हो, अब तुम आ रहे हो यहाँ पर नुसंतरा में संतरे खाने। अब तुम यहाँ पर संतरे खाने आओगे तो ये संतरे रेन फॉरेस्ट के यहाँ पर काफी ज्यादा फॉरेस्ट है, यहाँ पर आप लोग काट पीट कर वहां पर डेवलपमेंट करोगे तो तुम्हारे संतरे खाने के चक्कर में तुम यहाँ का इन्वायरमेंट और बर्बाद करोगे। तो यहाँ पर ये इसीलिए बोला जा रहा है कि ऑलरेडी यार तुम चीजें इतनी खराब कर चुके हो वहां पर, अब दूसरी सिटी बर्बाद करोगे, वहीं पर ही सुधारो पहले उसको, तब आना यहाँ पर। तो यहाँ पर कई सारे इन्वायरमेंटलिस्ट इन्वायरमेंट के जो नहीं ध्यान रखने वाले लोग हैं बेचारे वो टेंशन में आ गए यहाँ पर। पर लेकिन पता है आप लोग गवर्नमेंट जब चलती है अपने हिसाब से काम करती है। ये तो हम लोगों ने बात कर ली इंडोनेशिया के बारे में। अब आप लोगों को ये पता होना चाहिए भाई साहब क्या ऐसी चीजें हो क्यों रही है। वो नहीं कहते बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है इन चीजों के पीछे। तो सी लेवल राइज हो रहा है, समुद्र का लेवल बढ़ रहा है। तो समुद्र का लेवल क्यों बढ़ रहा है, आप लोगों के माइंड में तुरंत क्वेश्चन आना चाहिए। तो भाई साहब समुद्र का लेवल इसलिए बढ़ रहा है यार आज की डेट में, क्योंकि हम जैसे इंसान जो है ना वो ऐसी ऐसी हरकतें कर रहे हैं, पता नहीं क्या क्या जला रहे हैं इस पृथ्वी के ऊपर, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ता हुआ जा रहा है, इवन पॉपुलेशन भी बढ़ रही है ना, हर एक इंसान कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है, आप लोग सांस ले रहे हैं तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है बाहर, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं जितने जीव जंतु हैं सब वो वहां पर सांस ले रहे हैं पृथ्वी पर, कुछ ना कुछ इंसान सब जला रहे हैं। कोई आज के में कोई बिजली का कुछ भी यूज कर रहा है, इवन ये लैपटॉप आप लोग चला रहे हैं और मोबाइल आप लोग चला रहे हैं, बिजली का इस्तेमाल कर रहे हैं। वो बिजली कहां से बनी है? <clears throat> मैक्सिमम आप लोगों ने देखा होगा कोयले को जलाकर हमारे देश में बिजली बनाई जा रही है, तो उससे एक अंदाजा आप लोग लगा सकते हैं फैक्ट्री चल रही है। तो ग्लोबल वार्मिंग जो है काफी बड़ा रीजन यहाँ पर बनता हुआ जा रहा है। और तीन एरिया बताए गए, पहले तो थर्मल एक्सपेंशन आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है, दुनिया भर की चीजें आज के में जो चल रही है फैक्ट्री वगैरह वो सारी चीजें, तो उसकी वजह से सी का लेवल बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लॉस ऑफ ग्रीनलैंड और जो यहाँ पर अंटार्कटिक जो आइलैंड है, यानी कि एक तरीके से जो यहाँ पर जो कहां कहां पर बर्फ हुआ करता था, जैसे पृथ्वी के ऊपर जाओगे आप लोग यहाँ पर, ठीक है, आर्टिक ओशन हो गया, यहाँ पर अंटार्कटिका वाला रीजन हो गया, यहीं पर ही आप लोग ग्रीनलैंड वगैरह देखने को मिलेगा। वो सब चीजें पिघल रही हैं, उसकी वजह से क्या हो रहा है, पानी जब पिघल रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो पानी पिघल रहा है, पानी पिघल कर कहाँ आएगा? अब ऐसा तो है नहीं कि चुल्लू में भर भर के उनके घर पे रखेंगे, कोई नहीं कुल्लू भर भर कर, तो वो सारा समुद्र में जाएगा, बहकर समुद्र में जाएगा तो क्या होगा, फिर ये दिक्कतें देखने को मिलेगी। और जहां जहां पर भी बर्फ पिघलेगा वहां वहां पर ये हरकतें आप लोगों को नजर आएंगी। तो कम नहीं है भाई साहब चीजें। इसी के साथ में ग्लेशियर पिघल रहे हैं, जहां जहां पर भी ग्लेशियर क्या होते हैं, जैसे कि पर्वत है, पर्वत की चोटी पर जमा हुआ पहाड़, वो पिघल तो आप लोगों को नजर आ रहा है, पड़ा हुआ जमा जमा हुआ बर्फ, बर्फ मतलब बर्फ, ठीक है। जाते नहीं आप लोग घूमने सर्दियों में कि बर्फ घूम के आते हैं, बर्फ गिरता है वहां पर, तो उसके चलते भी काफी ज्यादा आप लोगों को दिक्कत देखने को मिलेगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर सी का जो लेवल है काफी लार्ज जब चेक किया गया तो उसे पता चला सैटेलाइट से, लेजर अल्टीमीटर से कि काफी लार्ज ज्यादा चीजें घट रही हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये बोला जा रहा है आने वाले टाइम में, यानी कि बोला जा रहा है कि आर्टिक सी जो है वो लोवेस्ट देखने को मिलेगा इन यानी कि लगभग थाउजेंड ईयर में। आने वाले और टाइम में बर्फ जो है आप लोगों को रेयरली देखने को मिलेगी कि किताबों में पढ़ाया करेंगे आर्टिक ओशन में कभी बर्फ हुआ करती थी, समझ रहे हैं आप लोग। जब ऐसी कंडीशन देखने को मिलेगी क्या होगा, आपकी इतनी किस्मत नहीं है कि आप लोग एक हजार साल तक यहाँ पर जिंदा रहो, तो आप लोग समझ सकते हैं कि आने वाली जनरेशन की हालत जो है वो कैसी रहने वाली है यहाँ पर। तो इसलिए बोला जा रहा है यहाँ पर बार बार कॉन्फ्रेंस और पार्टी हुई ट्वेंटी सिक्स ये सारी चीजें कि भाई साहब ये हरकतें सुधार लो, वरना आने वाली जन, जनता जो है वो रोएगी बैठकर कि हमारे पूर्वज कितनी बदतमीजी काट कर गए हैं, ठीक है। दिक्कत क्या होती है यहाँ पर, कोस्टल एरिया में फ्लड आ जाती है। अब यहाँ पर जहां जहां कोस्टल एरिया में फ्लड आएगी तो लोग जो है वहां से छोड़कर कहीं और जाना स्टार्ट करेंगे, दिक्कतें देखने को मिलेगी। जो डिस्ट्रक्शन होता है बायोडाइवर्सिटी का, जहां पर फ्लड आती है वहां पर बायोडाइवर्सिटी बर्बाद होती होती है, ठीक है, पेड़ पौधे जीव जंतु सब बर्बाद होते हैं वहां पर, जान जाती है लोगों को। इसी के साथ में क्या होता है यहाँ पर, जब आप लोग को देखने को मिलेगा ऑल ओवर वर्ल्ड में लोग जो है वो डिस्प्लेस होते हैं, यानी कि क्लाइमेटिक रिफ्यूजी बन जाते हैं वर्ल्ड में। क्या होता है, उस एरिया को छोड़कर कहीं और जाएंगे, उनको तो जान बचानी है अपनी, अब कहीं और जाते हैं तो वहां पर रिफ्यूजी बनते हैं। रिफ्यूजी का मतलब यहाँ के नहीं है, किसी रीजन की वजह से यहाँ पर आ गए हैं। रीजन है क्लाइमेट चेंज हो गया, लड़ाई हो गई, भुखमरी हो गई, बीमारी हो गई, पता नहीं कोई बहुत सारे लोग जॉब की वजह से भी जाते हैं एक एरिया को छोड़कर। तो रिफ्यूजी बनकर जब यहाँ पर आप लोग रह रहे हैं, देखिए जो जॉब के लिए जाते हैं वो बेसिकली माइग्रेंट बोलते हैं, पर रिफ्यूजी एक तरीके से जहां पर रह रहे थे वहीं से ही रिफ्यूज कर दिया गया रहने से कि यहां पर नहीं रहेंगे, रहने लायक कंडीशन ही नहीं बनी, तो यहां पर डिस्प्लेस होकर कहीं और पहुंच गए। तो ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी के साथ में इंफ्रास्ट्रक्चर पर काफी इंपैक्ट पड़ेगा, ठीक है। अगर बात करें कोस्टल एरिया में जब लोग रह रहे हैं छोड़कर कहीं और जा रहे हैं, या फिर कोस्टल एरिया में ढांचागत विकास चल रहा है, तो ये सारी दिक्कतें निकल कर आएगी। इनलैंड लाइफ में क्या दिक्कत पड़ेगी, अब वहां पर रह रहे थे कहीं और जा रहे हैं तो वहां पर भी फिर दिक्कत पड़ेगी, रिसोर्सेज के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा बहुत ज्यादा, ठीक है। इसके साथ में टूरिज्म और जो यहाँ पर एक तरीके से मिलिट्री प्रिपेयर्डनेस है वो अलग लेवल पर आप लोगों को इंपैक्ट होती नजर आएगी, नेगेटिवली इंपैक्ट पड़ेगा जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा। कहीं पर साइक्लोन आ रहा है तो कहीं पर हुरिकन आ रहे हैं, तो ये सिचुएशन आप लोगों को खराब होती नजर आएगी। तो एक नजारा ऐसा आप लोगों को देखने को मिलेगा कि हर एक लेवल पर ये दिक्कतें देखने को मिलेगी। रिलोकेट करने से पहले यहाँ पर स्टेप भी उठाए गए थे कि चीजों को सुधार लेते हैं, ऐसा नहीं है पहले नहीं हुआ। जैसे कराबती आइलैंड है, उसने प्लान किया यहाँ पर कि शिफ्ट हो जाएंगे फिजी आइलैंड पर, कैपिटल को लेकर यहाँ पर इंडोनेशिया में भी ये चीजें आप लोगों को देखने को मिल गई।
इसी के साथ में यहाँ पर जायंट गरुड़ा करके यहाँ पर एक वॉल बनाने की बात की जा रही थी कि एक वॉल बना देते हैं कि कल को चलकर ना कि पानी ना आए यहाँ पर तो उसको उधर ही उधर रोक लिया जाए। तो ऐसे कई सारे स्टेप भी यहाँ पर उठाए जा रहे हैं। और ये भाई साहब दूसरों को देखकर क्यों हंस रहे हो, अपने खुद के देश में देख लो ना आप लोग। हमारी कंट्री का साढ़े सात हजार किलोमीटर कोस्टल एरिया है। कल को चलकर अगर टेम्परेचर बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा ना तो नौ ऐसे राज्य हैं जो त्राहिमाम करेंगे और चार यूनियन टेरिटरी त्राहिमाम करेगी। अब आप लोग बोलोगे यार नौ राज्य तो समझ में आ गए, चार यूनियन टेरिटरी कौन सी है? चलो पहले नौ राज्य बताओ, देखता हूं कौन कौन बताता है। नौ राज्य गिनना स्टार्ट करो जरा, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ पर गुजरात हो गया, थोड़ा नीचे आओगे तो महाराष्ट्र हो गया, ठीक है, उसके फिर नीचे आओगे तो गोवा देखने को मिलेगा, फिर कर्नाटका हो गया, फिर केरला हो गया, ठीक है, इसी के साथ में तमिलनाडु हो गया, इधर आओगे तो आप लोगों को आंध्र प्रदेश देखने को मिलेगा, यहाँ पर उड़ीसा हो गया और यहाँ पर वेस्ट बंगाल हो गया। हो गए नौ। अब चार यूनियन टेरिटरी बताओ। चार यूनियन टेरिटरी में एक तो आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी पुदुचेरी, ठीक है, इधर आओगे तो आप लोगों को लक्षद्वीप, इधर आओगे तो अंडमान निकोबार, और यहाँ पर आओगे तो दमन एंड दीव, दादर एंड नगर हवेली। तो नौ राज्य और चार यूनियन टेरिटरी जो है वो सदमे में आ जाएगी अगर हमारे देश में भी ये कंडीशन देखने को मिलने लगी आने वाले टाइम में। तो इसके ऊपर फोकस देना पड़ेगा। तो कोस्टल जो है 90% जो कंट्री का अगर बात करें यहाँ पर आज के में, ठीक है, विलेज और आइलैंड वाला एरिया है तो उसको कैसे टैकल करोगे आप लोग, तो मेन लैंड जो है उसको कैसे टैकल करोगे, ठीक है, कोस्टल एरिया में अगर आप लोग आज के में कोशिश करते हो तो इसलिए फोकस किया गया कि नौ राज्य और बेसिकली चार यूनियन टेरिटरी है उनको आप लोगों को ध्यान में रखना पड़ेगा। आप लोग बोलोगे कि यार कोई काम नहीं किया गया क्या इसके लिए? किया गया है, कोस्टल रेगुलेशन जोन बनाए गए हैं पर लेकिन बना दिया, उनको फॉलो कौन कर रहा है, नेशनल एक्शन प्लान बना दिया क्लाइमेट चेंज को लेकर, पर इंप्लीमेंट कौन कर रहा है। तो ये कई सारे इश्यूज आप लोगों को देखने को मिलेंगे, यानी कि कथनी और करनी में फर्क जब नजर आएगा तो तब आप लोगों को ये दिक्कत देखने को मिलेगी। आगे समझ में कंफ्यूजन हो तो बताइएगा, पूरा आर्टिकल डिटेल में कवर कर दिया, इंडिया के बारे में बता दिया, इंडोनेशिया के बारे में बता दिया, रीजन क्या हो रहा है, कहां कहां पर क्या दिक्कत आ रही है। कल को कोई लिखने के लिए भी कुछ पूछ लेगा ना तो सारी चीजें आप लोग लिख पाओगे। ओके, तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन है जिसके बारे में आप लोग को पता होना चाहिए। एक और छोटा सा आर्टिकल, छोटा सा क्या आर्टिकल तो बड़ा है पर लेकिन मैं आप लोगों को उसको इस तरीके से पढ़ाऊंगा कि आप लोगों को छोटा लगेगा, ठीक है। यहाँ पर बात की जा रही है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। अगर मैं आप लोगों से बात करूं यहाँ पर ये the hindu के अंदर कवर किया गया था ये आर्टिकल और थोड़ा सा पुराना है। मैंने कहा था ना कि संडे में वो चीजें कवर कर लिया करेंगे जो छूट गई हैं, पर लेकिन इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी आप लोग समझ जाओगे इसकी इंपॉर्टेंस क्या आर्टिकल की। हमारे देश में अगर जुडिशरी के बारे में आप लोगों से बात करूं तो सबसे ऊपर आप लोगों को सुप्रीम कोर्ट, फिर आप लोगों को हाई कोर्ट, फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, फिर सिविल कोर्ट और फिर मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। तो इस तरीके से कोर्ट सिस्टम आप लोगों को नजर आएगा। अब बात करें जैसे कि लोकल एरिया में हो गया, जैसे डिस्ट्रिक्ट हो गया, तो एक डिस्ट्रिक्ट होगा कोई आप लोगों का, जिला हो गया, उसमें कोई कोर्ट हो गया, ठीक है। तो जिले में अगर कोई लोकल लैंग्वेज बोलेगा कोर्ट के अंदर, दिक्कत है क्या? कोई कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जज भी कुछ ऐसे ही होगा, वहां पर लोग भी ऐसे होंगे। पता चला स्टेट गवर्नमेंट जो है वहां पर एग्जाम कंडक्ट करा रही है, अपने ही लेवल पर वहां पर जज सेलेक्ट हो रहे हैं अपने ही लोकल एरिया के, तो समझते हैं जिस भी एरिया में रहते हैं कि वहां की लैंग्वेज कैसी है, ठीक है। पर लेकिन अगर बात करने लगे यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट और यहाँ पर बेसिकली हाई कोर्ट के बारे में, तो यहां पर आप लोगों को दिक्कतें देखने को कई बार मिल जाएंगी। सोचो सुप्रीम कोर्ट में बोलने लगे कि हम लोगों को क्या करना है, सुप्रीम कोर्ट में तेलुगु बोलनी स्टार्ट करनी है, ठीक है, या फिर मलयालम बोलनी स्टार्ट करनी है।
चलो गुजराती बोलनी स्टार्ट करनी है, ठीक है, नहीं भाई साहब महाराष्ट्रियन बोलेंगे हम तो, ठीक है, नहीं यार बिहारी बोलेंगे हम तो इसके अंदर में। तो इस तरीके से अगर बोलने लगेंगे तो सोचो कि सुप्रीम कोर्ट एक लौता कोर्ट है देश के अंदर में, अगर एक कोई ऐसी लैंग्वेज बोलनी स्टार्ट की जाए जो किसी लोकल एरिया की है, तो क्या सुप्रीम कोर्ट के जो डिसीजन होंगे वो सारे हाई कोर्ट या फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वो समझ पाएंगे? बिल्कुल नहीं समझ पाएंगे। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट की लैंग्वेज जो है वो रखी गई है इंग्लिश की। भाई साहब इंग्लिश में ही बात करोगे यहाँ पर, इसके अलावा कोई लैंग्वेज आप लोग यहाँ पर यूज नहीं करोगे। अब बात करते हैं हाई कोर्ट की। देखिए हाई कोर्ट में भी प्रोविजन तो ऐसा ही है कि आप लोग इंग्लिश में बातें करो, पर लेकिन क्या देखने को मिला मिला अभी ये यहाँ पर कि अगर बात करें बहुत सारे लोग ऐसे हैं लोकल लैंग्वेज समझ पाते हैं और हाई कोर्ट लोकल एरिया पर हो जाते हैं, तो ये बोला गया कि अगर गवर्नर चाहे तो यहाँ पर एक ऐसी लैंग्वेज जो कि स्टेट के अंदर बोली जाती है उसको भी यहाँ पर उसमें अपना जो हाई कोर्ट के द्वारा डिसीजन दिया गया उसको ट्रांसलेट कर सकते हैं, उसको अंडरस्टैंड करने के तौर पर ये बातें यहाँ पर बोलेगी। यानी कि सेशन जो है यहाँ पर बेसिकली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या सेशन कोर्ट या इनके बारे में तो स्टेट के हाथ में पावर दी गई कि नीचे वाले जो कोर्ट हैं उसको कैसे लेकर चलना है, ठीक है, कि इनकी लैंग्वेज को कैसे लेकर चलना है। तो उसी के ऊपर यहाँ पर यह केस बना अभी जिसके बारे में आप लोगों से बात करने वाला हूं, गुजरात हाई कोर्ट के अंदर। गुजरात हाई कोर्ट के अंदर एक जर्नलिस्ट को पूछा गया कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का वो चार्ज फेस करा था, उनको बोला गया कि इंग्लिश में बातें करो, और वो जर्नलिस्ट बोलने लगा कि इंग्लिश तो आती ना है माय लॉर्ड मुझे, तो बोला कि फिर क्या किया जाए। तो ये इसके चलते यहाँ पर ये इशू निकल के आ गया कि उसको बोला गया इंग्लिश में बातें करो, तो यहाँ पर वो अपनी लोकल लैंग्वेज में बातें कर रहा कि बोला मुझे फंडामेंटल राइट है, मैं अपनी लोकल लैंग्वेज में बात करूंगा, तो उसके चलते इशू बन गया। तो यहाँ पर बोला गया आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21, जैसे संविधान के अंदर आप लोग जाएंगे पार्ट थर्ड में तो फंडामेंटल राइट आप लोगों को देखने को मिलते हैं आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक। तो उसमें यहां पर यह अधिकार दिया गया कि आप लोग अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। तो राइट टू जस्टिस तभी तो होगा जब इंसान को समझ में आ रहा है कि जज क्या बोल रहा है। अब जज कोई और लैंग्वेज बोल के चला गया, तुम कोई और लैंग्वेज बोल के चले गए, वकील कोई और लैंग्वेज बोल रहा है, तो भाई साहब हो लिया फिर तो काम यहाँ पर, ठीक है, फिर तो वह कि <laughs> फिर तो फिर तो एक अलग ही टंडेरा चलता हुआ यहाँ पर नजर आएगा। तो इसलिए यहाँ पर राइट टू जस्टिस का मतलब एक तरीके से अगर आप लोग समझें तो इंसान को अंडरस्टैंड भी तो आना चाहिए कि प्रोसीडिंग चल रही है, क्या बोल रहे हैं, वो नहीं सबूत क्या है, गवाह क्या बोल रहे हैं, जज को भी समझ में आना चाहिए कि वकील क्या क्या दलीलें दे रहे हैं, या जो सबूत के तौर पर कोई यहाँ पर आया है कोर्ट में वो अपनी क्या क्या बातें बता रहे हैं, तो सबको समझ में आना चाहिए ना, तो तब चीजें ढंग से चलेंगी। तो उसी चीज यहाँ पर चीजें देखने को मिल रही है। तो अगर आज से मैं पुराने टाइम में थोड़ा सा लेकर चलूं मुगल के टाइम पर आप लोगों को, यानी कि जब जहां यहाँ पर मुगलों का राज चला करता था उस टाइम पर कोर्ट की लैंग्वेज पर्शियन या फिर उर्दू हुआ करती थी, फारसी स्क्रिप्ट आप लोगों को देखने को मिलती थी। पर लेकिन उसके बाद में क्या हुआ, मुगल साम्राज्य का पतन हुआ, उसके बाद में ब्रिटिश आ गए। अब ब्रिटिश तो भाई साहब अंग्रेजी लोग हैं, तो उनके द्वारा अंग्रेजी बोलना स्टार्ट कर दी। तो हमारे देश में जब कोई 200 साल तक रूल करके जाएगा तो आप लोगों को देखने को मिलेगा 200 साल तक, तो इससे क्या हो गया, इससे ये हो गया कि लोग जो है मैक्सिमम इंग्लिश अंडरस्टैंड करने लगे, क्योंकि हर जगह सारा सिस्टम उनके द्वारा इंग्लिश में फॉलो किया जा रहा था। तो हमारे देश में मैक्सिमम आज के डेट में जो अंडरस्टैंड करने वाली, सबको कनेक्ट करने वाली सबसे जो ज्यादा लैंग्वेज आप लोग को देखने को मिलेगी मोटे मोटे तौर पर, जहां पर किसको कोई अपोज नहीं करता है, वो है इंग्लिश लैंग्वेज, ठीक है। तो आर्टिकल 343 के अंदर में कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा ऑफिशियल लैंग्वेज जो है उसको तो हिंदी बताया गया देवनागरी स्क्रिप्ट में, पर लेकिन उसी के साथ में एक स्टार ऐड कर दिया कि भाई साहब आने वाले पंद्रह साल तक आप लोग जो है किसी को फोर्स नहीं करोगे, इंग्लिश को यूज करना है और ऐसा माहौल बनाना है ताकि लोग जो है वो हिंदी को अंडरस्टैंड करने लगे। आखिर ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि आप लोग आज के में चाइना में जाओगे चाइनीज बोली जाती है, जापान में जाओगे जापानीज बोली जाती है, कोरिया में जाओगे कोरियन लैंग्वेज बोली जाती है, जर्मन में जाओगे जर्मनी बोली जाती है, ब्रिटेन में जाओगे इंग्लिश बोली जाती है। तो अपनी लैंग्वेज को बोलते हैं और प्राउड फील करते हैं। पर लेकिन हमारे यहाँ पर क्या है, अगर इंग्लिश बोल दे तो हम लोग को नहीं वाह यार अंग्रेजी बोल रहा है, ठीक है, वाह कितना पढ़ा लिखा इंसान है, ठीक है। तो ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि रूल कर कर गए हैं अंग्रेज, तो इसलिए अंग्रेजी को बोलने में प्राउड फील करते हो। सोचो अंग्रेज जो है वो हम हम जो है अंग्रेजों के ऊपर रूल कर रहे होते ना, तो अंग्रेज जो है वो हिंदी बोलने में प्राउड फील करते हैं। क्यों? क्योंकि हमेशा जो राजा होता है ना उसकी लैंग्वेज को प्रेफर किया जाता है कि जो रूल करके गया है, ये ताकतवर था, रूल करके गया, तो इसकी लैंग्वेज को हम लोग फॉलो करेंगे। तो अंग्रेज जो है वो रूल करके गए तो उनकी लैंग्वेज को हम लोग बोलने में प्राउड फील करते हैं। ऐसे आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं इसको, ठीक है। पर लेकिन यहां पर अगर बात करें, प्रेसिडेंट के द्वारा यहां पर एक ऑर्डर पास किया जा सकता है कि Hindi language for any official purpose of the union और अदर देन इंग्लिश लैंग्वेज आप लोग यहां पर यूज कर सकते हो। यानी कि प्रोविजन दे रखे हैं कि हाँ अगर किसी को लगे कुछ चेंज करना है तो भाई साहब एडमिनिस्ट्रेशन है तो संविधान बनाने वालों ने बोल दिया कि सारा ठेकरा हमारे सर पे रखोगे क्या, अब अपने हिसाब से चेंज करते रहना जैसे जैसे तुमको लगे टाइम पर, हम बना के जा रहे हैं संविधान, उसको फिर अपने हिसाब से इंप्लीमेंट करते रहना। तो आर्टिकल 348 जो है वो बात करता है पार्लियामेंट के बारे में। अगर बात करें कि यहां पर बोलता है कि otherwise all the proceeding before Supreme Court, ठीक है, और हाई कोर्ट, वो क्या होनी चाहिए, वो इंग्लिश में होनी चाहिए। नॉर्मली तो ये बातें बोलेगी कि इंग्लिश में होनी चाहिए, ठीक है, पर लेकिन जब थोड़ा सा आगे बढ़ोगे यहां पर तो फिर ऑथराइज भी यहां पर कर रखा है कि स्टेट का जो गवर्नर है, ठीक है, प्रेसिडेंट से कंसर्न ले सकता है कि हिंदी या फिर एनी अदर लैंग्वेज को यहां पर इसके लिए यूज किया जा सकता है क्या, तो इसका भी प्रोविजन है, ऐसा नहीं कि थोपा जाएगा। पर लेकिन सुप्रीम कोर्ट में नहीं, ये काम आप लोग हाई कोर्ट में करेंगे, ये बातें बोलेंगे। इसीलिए कई सारी जगह आप लोगों को उत्तर प्रदेश के अंदर, बिहार के अंदर, राजस्थान के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर यहां पर देखने को मिलेगा हिंदी को ऑथराइज कर रखा है। तमिलनाडु के अंदर आप लोग जाकर देखोगे वर्क कर रहा है कि हाँ तमिल को यहां पर कोर्ट के अंदर यूज किया जाए। तो यहां से क्या आप लोगों को समझ में आ रहा है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट की तो लैंग्वेज हम लोगों ने फिक्स कर दी, पर लेकिन नीचे वाले जो कोर्ट है उसमें आप लोग थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। तो इंग्लिश जो है वो प्राइमरी लैंग्वेज रहेगी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की, और हाई कोर्ट के अंदर आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर जजमेंट तो इंग्लिश में डिलीवर कर सकते हो, फिर उसके हिसाब से आप लोग उसको चेंज भी कर सकते हो। तो कुछ थोड़ी सी सहूलियत यहाँ पर दे दी गई है। पर लेकिन सहूलियत कहां से मिली, अब कैसे कैसे इंप्लीमेंट करना है, तो फिर उसके लिए ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट लेके आए 1963 में। तो गवर्नर जो है स्टेट का वो प्रीवियस कंसेंट लेगा प्रेसिडेंट से, ठीक है, कि ऑथराइज करना है हिंदी या फिर ऑफिशियल लैंग्वेज स्टेट में, कि यहां पर उसको हाई कोर्ट के लैंग्वेज में यूज करना है क्या। ऐसा नहीं कि रात को सपना यार तुम लोगों ने कर दिया, पहले प्रॉपर वे में कंसेंट आप लोगों को लेना पड़ेगा। पर लेकिन प्राइमेसी इंग्लिश को ही दी जाएगी क्योंकि वो एक तरीके से सब अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो इसलिए क्योंकि हाई कोर्ट के अंदर भी अगर कोई डिसीजन आ रहा है ना, कल को चलकर वहां पर वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर पहुंच रहा है, फिर एक हाई कोर्ट ने कोई डिसीजन दे दिया तो दूसरे हाई कोर्ट के ऊपर भी उसका इंप्लीकेशन बढ़ता है, तो ऐसे समझ सकते हैं यहां पर यो। तो ऑफिशियल लैंग्वेज जो है उसका एक्ट तो आ गया आप लोगों के सामने, पर लेकिन सुप्रीम कोर्ट में इंग्लिश ही रहेगी ओनली प्रोसीडिंग की, उसके ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, ये आप लोगों को याद रखना है।
अब बात करते हैं सबॉर्डिनेट कोर्ट के बारे में। तो सबॉर्डिनेट कोर्ट के लिए ये बोला गया, इनके जो नीचे वाले कोर्ट नहीं है, पहले सुप्रीम कोर्ट हो गया, फिर हाई कोर्ट हो गया, फिर उसके नीचे जो कोर्ट आ गए, उसमें ये बोला गया कि सिविल प्रोसीजर कोड जैसे समझे उस एरिया में तो उसको इंप्लीमेंट करके चल सकता है। तो सेक्शन 137 जो है सिविल कोड ऑफ, जो यहाँ पर कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर का, वो यहाँ पर सिंगुलर लैंग्वेज यूज कर सकता है जो एक्ट के अंदर लिखी गई है। मान लीजिए एक राज्य है, वहां पर वो कोई लैंग्वेज यूज कर रहे हैं अपने एक्ट के अंदर में, तो उसी के बेस पर वहां पर वो अपने लिए भी ये लैंग्वेज को यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं, यानी कि मोटे मोटे तौर पर यह बोला गया है कि आप लोग उसमें चेंज कर सकते हैं। सेक्शन 272 जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है वो भी यहां पर बोलता है कि स्टेट जो है वो डिटरमाइन कर सकता है language all the court other than high court, यानी कि हाई कोर्ट को छोड़कर बाकी नीचे के सारे जो कोर्ट है उनकी लैंग्वेज जो है वो स्टेट को डिसाइड करने के लिए बोल दिया, क्योंकि वो लोकल एरिया में काम करेंगे, डिस्ट्रिक्ट में काम करेंगे, भाई साहब तहसील में काम करेंगे, तो वहां पर अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। अगर समझ में नहीं आएगी तो कैसे काम चलेगा। तो जजमेंट, ऑर्डर या डिक्री जो है वो इंग्लिश में पास कर सकते हैं, उसके बाद में फिर उनको आप लोग डिकोड रिकॉर्ड भी कर सकते हैं अपनी लैंग्वेज में, जो भी स्टेट की लैंग्वेज होगी, यानी कि उसको यहां पर अलाउ किया जा सकता है। तो ये मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब एक बात आप लोगों के माइंड में आ रही होगी, आखिर इतना फोर्स क्यों करेगी यार इंग्लिश यूज करनी है। देखिए हमारी कंट्री ना बहुत ही डाइवर्स कंट्री है, दुनिया भर की लैंग्वेज है, अलग अलग तरीके के लोग आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तो इससे क्या रहता है कि यूनिटी बनी रहती है, ठीक है। तो जजमेंट अगर कोई आ गया तो पूरे देश में उसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है आसानी से, ठीक है। कोई कई सारे लोग ऐसे हैं जो दूसरी लैंग्वेज से फेमिलियर नहीं होंगे, बोले ना अभी दूसरी लैंग्वेज बोल दी तो कैसे काम चलेगा। एक तो ये देखने को मिलेगा ऑल जजमेंट जो सुप्रीम कोर्ट में अगर बात करें वो इंग्लिश में डिलीवर किए जाते हैं, इसीलिए आप लोगों को देखने को मिलेगा। बाद में लगे तो आप लोग उसको ट्रांसलेट कर लो, ऐसा थोड़ी ना कि वो बातें हैं। तो यूनिफॉर्मिटी बनी रहती है, ईजी एक्सेस हो जाता है और इसका ट्रांसफर करके सीमलेस ट्रांसफर आप लोगों को देखने को मिलेगा, एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में आसानी से चीजें ले जाई जा सकती हैं अगर इंग्लिश में काम हो रहा है, ठीक है। इसी के साथ में यूनिफाइड स्ट्रक्चर आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में जुडिशरी का, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ पर इंग्लिश जो है वो एक ऐसी लिंक करने वाली लैंग्वेज है जिसको मिलकर सब बोलते हैं हाँ भाई साहब ये लैंग्वेज ऐसे जिसमें हम भी इंटरेस्ट रखते हैं और यहाँ पर इंप्लीमेंट किया जा सकता है, ठीक है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। ये डिटेल में मैंने आप लोगों से आर्टिकल डिस्कस किया। तो कौन कौन से आर्टिकल डिस्कस किए, एक तो यही हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट वाला ये सारा डिस्कस कर लिया हम लोगों ने। एक यहाँ पर मैंने आप लोगों से डिस्कस किया पूरा यहाँ पर एक पर्टिकुलर आईएलओ की रिपोर्ट के बारे में सारी बातें बता दी। इसी के साथ में यहाँ पर बात की हम लोगों ने टेम्परेचर के बारे में, कहाँ कहाँ टेम्परेचर बढ़ रहा है, हमने क्या क्या कस्में खाई है उसको कम करने के लिए, इंडोनेशिया की कैपिटल कहाँ कहाँ से ट्रांसफर हो रही है, एक ये वाला हम लोगों ने काफी डिटेल में डिस्कस किया। तो मुझे नहीं लगता कि आप लोग कोई कंफ्यूजन होगा, अगर लगता है कोई कंफ्यूजन है तो बताना यार, फिर उसको दूर करूंगा जहां तक मुझसे पॉसिबल होगा। और जो भी मॉर्निंग में उठ रहे हैं तो उनको सैल्यूट है यार, सबके बस की बात नहीं है। अगर आप लोग उठकर इस तरीके से लेक्चर देख रहे हो, अपने शेड्यूल को फॉलो कर रहे हो, तो आप लोगों को सैल्यूट है, ठीक है। क्योंकि इस तरीके से आप लोग जिस तरीके से अपना पैटर्न फॉलो कर रहे हो तो ये जिंदगी भर के लिए पैटर्न बना लेना, ऐसा नहीं कि अभी पढ़ रहे हो तो पैटर्न चल रहा है बाद में ना चले। तो इसी तरीके से अपना ध्यान रखिए। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में मॉर्निंग में, तब तक के लिए जय हिंद।